अप्लाई कर दीजिए, ऐप पे कर दीजिए। हेलो बच्चों, ऐप पे भी लाइव होगा, है ना। जैसा कि हम लोगों ने बताया था कि पहला वीक जो होगा वो फ्री होगा, है ना, तो सभी के लिए होगा, ऐप पे भी होगा, यूट्यूब पर भी होगा। तो अभी ऐप पे भी जो है वो ऑन हो जाएगा क्लासेस, उसके बाद हम लोग कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। बस थोड़ा सा इंतज़ार, उसके बाद क्लास हम लोग स्टार्ट करेंगे। <clears throat> I think audio video जो है वो आ, सही हो रहा होगा। हाँ ठीक है, गुड। ऐप पे भी जो है वो स्टार्ट है। तो भाई Education Adda प्लेटफॉर्म पे आप सभी बच्चों का स्वागत है। आ, आज जैसा कि आप लोगों को हमने बताया था कि class 11 का क्रैश कोर्स जो है वो स्टार्ट हो चुका है, चाहे वो आर्ट्स एंड कॉमर्स का हो, चाहे वो science एंड डिप्लोमा इंजीनियरिंग का हो। तो एक तरफ इधर जो है साढ़े सात बजे आपका science का जो है वो क्रैश कोर्स का जो है वो biology का पहला सेशन हो रहा है, दूसरे तरफ जो है वो शिवम सर का लाइव जो है वो सफलता टू पॉइंट ओ है, यानी कि आर्ट्स एंड कॉमर्स के लिए। तो दोनों के लिए क्रैश कोर्स आ चुका है भैया। बहुत सारे बच्चे बोले थे सर क्रैश कोर्स कब लाइएगा, तो आ गया है। अब बहुत मिनिमम प्राइस में आ गया है, है ना, बहुत मिनिमम प्राइस में आ गया है। जैसे कि ये एलेवेंथ क्ला, क्लास का क्रैश कोर्स है, जिसमें science स्ट्रीम का भी हम लोगों ने क्रैश कोर्स लेकर के आए हैं, डिप्लोमा इंजीनियरिंग का, आर्ट्स एंड कॉमर्स का, सबका। तो ये एक कंप्लीट Batch है जिसमें रिवीजन क्लासेस, जैसे कि आज जो ये क्लासेस चलने वाला है ये रिवीजन क्लासेस है, और सारे सिलेबस का वीडियो लेक्चर भी आपको मिलने वाला है, और साथ ही साथ इसमें जो है वो दस मॉक टेस्ट होने वाला है। अब देखो यहां पर दो Batch है, जो हिंदी माध्यम से करना चाह रहे थे तैयारी तो उनके लिए अंतिम 2.0 Batch है। अच्छा, कुछ बच्चे बोले सर ऐप पे जो है वो सिर्फ सिक्स और नाइन्थ का दिख रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। वहां पर जब आप पेड कोर्स में जाएंगे जब पेड कोर्स में आप लोग जाओगे तो वहां पर आपको दो फोल्डर दिखेगा, एक क्रैश कोर्स 11th और दूसरा क्रैश कोर्स 6 और 9। तो क्रैश कोर्स 11th में जाओगे तो आपको अंतिम 2.0 बैच दिख जाएगा 1299 में आपको। जो भी बच्चे हिंदी माध्यम से class 11th entrance exam science की तैयारी करना चाह रहे हैं, है ना, और डिप्लोमा इंजीनियरिंग करना चाह रहे हैं aligarh muslim university का और jamia मिलिया इस्लामिया का, तो ये अंतिम 2.0 बैच आपको परचेस करना है सिर्फ और सिर्फ 1299 में। आ रही बात समझ में? 2 महीने से बचे हुए। और जो बच्चे इंग्लिश माध्यम से science और डिप्लोमा इंजीनियरिंग का amu jamia दोनों का entrance exam की तैयारी करना चाहते हैं तो 1599 जाइए, एक्सेस कीजिए और आज से जैसे कि क्लास शुरू हुआ लग जाइए, ठीक है। उसी तरीके से यहां पर देख लो भैया और भी सारे बैचेस हैं आपका, अ, क्लास 6 के लिए भी है, class 9 के लिए भी है, वहां पर जाकर के आप जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। आर्ट्स के लिए सफलता बैच है, आर्ट्स एंड कॉमर्स के लिए, वो आप लोग जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं। आपको मिलेगा कहां? आप लोग क्या करोगे, सबसे पहले Education Adda plus app download करोगे प्ले स्टोर से, और उसके बाद आप जो है लॉग इन, ये मतलब रजिस्टर करोगे, रजिस्टर करने के बाद लॉगिन करोगे, लॉगिन करने के बाद पेड कोर्स में जाओगे, पेड कोर्स में जाने के बाद क्रैश कोर्स 11th में जाओगे, अंतिम लेना है तो अंतिम जो हिंदी माध्यम वाला है, और भाई science जो इंग्लिश माध्यम वाला है वो अलीगढ़ जंक्शन 2.0 लीजिए, और फिर जो है वो अपना preparation स्टार्ट कीजिए। तो अब लो-, हम लोग आ जाते हैं बैक टू the pavilion. ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़े ताकि आप लोगों को फायदा हो, ठीक है। डोरा, जैद अंसारी, आरिफ अंसारी, एस खान, सामिया, रुखसार परवीन, हाँ चलिए जुड़ जाएं, क्योंकि अब स्टार्ट करेंगे हम लोग, आ, biology का, आ, पहला लेक्चर, पहला चैप्टर class 10 का लाइफ प्रोसेस, हिंदी में बोले तो जैव प्रक्रम, ठीक है। एक और चीज, बहुत सारे बच्चे का हमने कमेंट देखा, बहुत सारे नहीं, एक बच्चे का हमने कमेंट देखा, उन्होंने कहा कि सर आप तो बड़े बदतमीज हो, बड़े बेशरम हो, बच्चों का बोर्ड एग्जाम चल रहा है, आप बैच ला रहे हो, क्रैश कोर्स ला रहे हो, है ना, मतलब सिर्फ पैसा कमाना चाहते हो। भाई कितना पैसा, पैसा कमाने वाले बहुत पैसा कमा रहे हैं, 12,000 15,000 क्रै-, क्रैश कोर्स करके बेच भी रहे हैं। हम तो भाई बहुत मिनिमम फीस में क्रैश कोर्स इसलिए ला रहे हैं क्योंकि आपका बोर्ड एग्जाम चल रहा है, लेकिन आपका एग्जाम तो ठीक जैसे ही बोर्ड एग्जाम फिनिश होगा एक महीने के बाद हो जाएगा, तैयारी नहीं करोगे तो सिलेक्शन कहां से होगा। सर कोई बदतमीज कह रहे हैं, सर कोई बेशरम कह रहे हैं। अरे भैया पढ़ लो, ठीक है, और थोड़ा तमीज सीखो, तमीज, थोड़ा सा डेकोरम सीखो। आप जिस टीचर से, जिस उस्ताद से सीख रहे हो, शायद आपको तमीज नहीं सिखाया जा रहा है, तो वो गलत टीचर है, गलत टीचर से पढ़ रहे हो भाई। आ रही बात समझ में? तो अपना टीचर बदलो सबसे पहले, जो आपको बोलने का सलीका नहीं सिखा रहा है, है ना, कहीं पर भी आकर के कहीं पे भी कुछ भी वक्त देते हो, तो ये जरा सा सम-, समझने वाली बात है, ठीक है। सर टाइम को चेंज करें क्योंकि अभी नमाज का टाइम है, प्लीज़। भाई दिन भर हम लोग क्या करें, थोड़ा सा तो एडजस्ट करना पड़ेगा ना। नमाज पढ़ लीजिएगा, नमाज पढ़ने के लिए कहाँ बोला जा रहा है, नहीं कहाँ नहीं बोला जा रहा है बताओ, हम लोग भी पढ़ेंगे, है ना।
आवाज आ रही सभी बच्चों को? चलिए तो जैव प्रक्रम स्टार्ट करते हैं भाई, लाइव प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सवाल यहां पर देखो, दोनों के लिए, ये हिंदी माध्यम और इंग्लिश माध्यम दोनों के लिए एक साथ लाइव सेशन, प्रैक्टिस सेशन हम लोग कराएंगे क्योंकि टाइम कम है। अगर अभी से हम दोनों का अलग अलग सेपरेट करने लगे तो भैया फंस के रह जाओगे। सबसे पहला क्वेश्चन यहां पर दिया गया है कि out of the following choices select the option that is not a life process, यानी कि निम्नलिखित विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो जीवन प्रक्रिया नहीं है, जैव प्रक्रम नहीं है। ऑप्शन है यहां पर रेस्पिरेशन, डाइजेशन, रिप्रोडक्शन, रिफ्लेक्शन, है ना, श्वसन, पाचन, प्रजनन या प्रतिबिंब। अब इसका आंसर फटाफट बताइए। लाइफ प्रोसेस होता क्या है ये आप लोगों को पता है। लाइफ प्रोसेस हमारे शरीर में वैसे प्रोसेस होते हैं, वैसे प्रक्रिया होते हैं जो हमको जिंदा रखने का काम करता है। अगर उसमें से कोई भी एक में गड़बड़ हो गया, कोई भी एक प्रोसेस बंद हो गया, तो इंसान जो है वो जिंदा नहीं रह पाएगा। आ रही बात समझ में? हमारे बॉडी के अंदर, हमारे शरीर के अंदर बहुत सारी क्रियाएं हो रही हैं, बहुत सारे प्रोसेस हो रहे हैं जो कंटिन्यूअसली हमको जिंदा रखने का काम करता है। अगर उस प्रोसेस में अगर गड़बड़ी आ जाए तो इंसान डगमगाना शुरू हो जाएगा, कहने का मतलब वो अच्छी तरीके से वर्क नहीं करेगा। और अगर खराब हो जाए, एक प्रोसेस पूरी तरीके से डैमेज हो, हो जाए तो इंसान की डेथ होने की भी पॉसिबिलिटीज हो सकती है। तो ऐसे प्रोसेस को लाइफ प्रोसेस कहा जाता है, जैव प्रक्रम कहा जाता है, जीवन प्रक्रिया, प्रक्रियाएं कही जाती है। तो यहां पर आपका है श्वसन यानी रेस्पिरेशन। आपको पता है कि रेस्पिरेशन एक ऐसा प्रोसेस है, श्वसन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें एनर्जी बनता है, ऊर्जा बनता है, और उस एनर्जी का इस्तेमाल करके हम तरह तरह के फंक्शंस करते हैं, तरह तरह के कार्य करते हैं। तो that means ये एक लाइफ प्रोसेस है, तो बिल्कुल सही, ये एक लाइफ प्रोसेस है। डाइजेशन यानी जो हम भोजन खाते हैं उसको पचाने का काम करता है, छोटे छोटे एकदम टुकड़े में बांट दिया जाता है और इतना छोटा कर दिया जाता है जिसको फिर सेल के अंदर ले जाया जाता है, कोशिका के अंदर ले जाया जाता है, वहां पर उसको तोड़ करके फिर एनर्जी बनाया जाता है। ठीक है, उसके बाद है रिप्रोडक्शन। क्या है भैया रिप्रोडक्शन? प्रजनन जिसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं? प्रजनन बोलते हैं। रिप्रोडक्शन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें क्या किया जाता है मेरे शेर बच्चे, जिसमें अपने जैसे नया इंडिविजुअल्स बनाए जाते हैं। रिप्रोडक्शन इसलिए जरूरी है, अगर रिप्रोडक्शन नहीं होगा, अगर कोई भी स्पीसीज रिप्रोडक्शन नहीं करेगा, प्रजनन नहीं करेगा, कोई भी प्रजाति प्रजनन नहीं करेगी, तो हम लोगों को पता है कि जिसमें भी जान है, जिसमें भी लाइफ है, उसका एक कड़वा सच यह है कि जिसमें जान है वो एक ना एक दिन खत्म हो जाएगा, मर जाएगा। और मरने से पहले अगर उन्होंने रिप्रोडक्शन नहीं किया, प्रजनन नहीं किया, अपने जैसा नया इंडिविजुअल्स नहीं बनाया, तो सबके सब मर जाएँगे, तो उस स्पीसीज का कोई भी मेंबर नहीं बचेगा, उस प्रजाति का कोई भी मेंबर नहीं बचेगा और आखिरकार वो पूरी स्पीसीज इस अर्थ से विलुप्त हो जाएँगे, एक्सटिंक्ट हो जाएँगे, खत्म हो जाएँगे। तो रिप्रोडक्शन, प्रजनन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें अर्थ पर लाइफ की कंटिन्यूटी को मेंटेन किया जाता है, अर्थ पर जीवन बना करके रखा जाता है। अगर सारे ही दुनिया में जितने भी लिविंग फॉर्म्स हैं, जितने भी सजीव जीव हैं, जितने भी जीव है, अगर वो प्रजनन ना करे, रिप्रोडक्शन ना करे, तो एक ना एक दिन इस अर्थ से, इस पृथ्वी से जीवन ही खत्म हो जाएगा। तो रिप्रोडक्शन भी एक प्रोसेस में माना जाता है, ठीक है, हाँ बिल्कुल। अब यहां पर बात आ जाती है रिफ्लेक्शन। रिफ्लेक्शन भाई हमारे शरीर में क्या है, ये वाला प्रोसेस तो नहीं है, तो यही जो है मेरे शेर बच्चे, ये LIFE PROCESS नहीं माना जाएगा, ये LIFE PROCESS नहीं माना जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्शन या कि, यानी कि प्रतिबिंब। समझ में आया? हाँ समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब यहां पर लिखा गया कि the process by which green plants convert carbon dioxide and water into glucose using sunlight is called respiration, photosynthesis, fermentation या ट्रांसपिरेशन। बोला गया कि एक ऐसा प्रक्रिया, सवाल क्या बोला जा रहा है कि वह प्रक्रिया जिसके द्वारा हरे पौधे सूर्य की प्रकाश का उपयोग करके कार्बन डाइऑक्साइड और पानी को ग्लूकोज में परिवर्तित करते हैं, क्या कौन सा प्रोसेस कहलाता है? श्वसन, प्रकाश संश्लेषण, किण्वन या फिर वाष्पोत्सर्जन। तो हम लोगों को पता है कि वो कौन सी प्रक्रिया है जिसमें हरे पौधे, जिसमें ग्रीन प्लांट्स सनलाइट का इस्तेमाल करके, सूर्य की प्रकाश का इस्तेमाल करके, पानी का इस्तेमाल करके, है ना, यहां पे क्या लिखा हुआ है, and water into glucose, carbon dioxide और वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड गैस और वाटर का इस्तेमाल करके सूर्य की प्रकाश की मदद से एक और चीज होती है जो पौधों के, अ, लीफ में, पत्तियों में एक पिगमेंट पाया जाता है जिसको क्लोरोफिल कहते हैं, उसकी मदद से ग्लूकोज बनाता है, यानी कि भोजन बनाता है। और जो पौधे, जो जीव अपने अंदर, अपने शरीर के अंदर भोजन बना ले उसको ऑटोट्रोप्स कहते हैं, आपको पता है ना। तो कौन सा प्रोसेस से वो भोजन बनाता है भाई, और यहां पर सारे प्रोसेस का नाम दिया गया है, है ना। अब बताइए क्या है इसका सही आंसर। और ये बहुत आसान सा सवाल लग रहा होगा, इस तरह का आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाओगे तो बहुत साल में इस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए, ठीक है। रॉ मटेरियल पूछ देता है फोटोसिंथेसिस का, प्रकाश संश्लेषण का। तो इसका सही आंसर है फोटोसिंथेसिस, यानी फोटोसिंथेसिस एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें ग्रीन प्लांट्स, है ना, प्रकाश संश्लेषण एक ऐसा प्रक्रिया है जिसमें हरे पौधे क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस और जल की मदद से ग्लूकोज बनाते हैं सूर्य की प्रकाश के किरणों के अंदर।
और जो क्लोरोफिल होता है वो सूर्य की प्रकाश को एब्जॉर्ब करता है, जो क्लोरोफिल होता है वो सनलाइट को एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। चलिए next, which organ in the human body is responsible for filtering waste product from the blood and producing urine? मानव शरीर में कौन सा अंग रक्त से अपशिष्ट उत्पादों को फिल्टर करने और मूत्र के उत्पादन के लिए जिम्मेदार है? लीवर, लंग, किडनी या फिर स्टमक। यानी कि बोला गया है कि हमारे शरीर के अंदर कौन सा अंग है जो ब्लड को फिल्टर करता है, यानी ब्लड में जो भी वेस्ट प्रोडक्ट है, अपशिष्ट पदार्थ है, अपशिष्ट उत्पाद है, उसको फिल्टर करता है, रिमूव करता है और यूरिन बनाता है। क्या बनाता है? यूरिन बनाता है, मूत्र बनाता है। वो कौन सा अंग है जहां पर ब्लड फिल्टर हो रहा है, जहां पर रक्त को फिल्टर किया जा रहा है, रक्त से वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकाला जा रहा है? तो लीवर होगा, बिल्कुल नहीं होगा। लंग्स होगा, बिल्कुल नहीं होगा। स्टमक होगा, बिल्कुल नहीं होगा। क्या बच गया? किडनी बच गया, गुर्दा बच गया, यानी कि kidney is the right answer. Kidney में, किडनी में एक स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसको नेफ्रॉन कहते हैं। क्या कहते हैं? नेफ्रॉन। और उसी नेफ्रॉन के अंदर क्या बनता है? यूरिन बनता है। उसी नेफ्रॉन के अंदर ब्लड क्या होते हैं? फिल्टर्ड होते हैं, ठीक है, ओके। अगर सारे बच्चे को यह समझ में आ रहा है तो इस तरीके से थंब इंप्रेशन देंगे, माहौल बना करके रखेंगे मेरे शेर बच्चे, है ना। दो महीने का वक्त बचा हुआ है jamia मिल्लिया इस्लामिया entrance exam के लिए, अच्छे से मेहनत कीजिए और सिलेक्शन लीजिए। कोई मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। बस आप लोग हवा बना देते हो बहुत टफ है, बहुत टफ है, कुछ नहीं है। ऐप पर हर एक चीज आपको दिया जा रहा है, सारे लेक्चर्स आपको दिए जा रहे हैं क्लासेस के, साथ ही साथ उस लेक्चर का के बेसिस पे ये प्रैक्टिस सेशन का इतने पॉसिब-, सारे पॉसिबिलिटी क्वेश्चंस करा देंगे ना, इतने सारे क्वेश्चंस करा देंगे, इस क्वेश्चन से बाहर एग्जाम में आएगा ही नहीं। साथ ही साथ आपको पीवाईक्यूज भी कराए जाएंगे और कराए जा रहे हैं, टेस्ट होगा, है ना, jamia के बेसिस पे भी और amu के बेसिस पे भी। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब देखो सवाल क्या बोला जा रहा है कि the breakdown of glucose to release energy in the absence of oxygen is known as. क्या बोला गया है कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति यानी कि एब्सेंस में ऊर्जा बनाया जा रहा है ग्लूकोज को तोड़ करके, तो क्या कहलाता है? ऑप्शन है फोटोसिंथेसिस, फर्मेंटेशन, ट्रांसपिरेशन, एक्सक्रीशन, है ना, प्रकाश संश्लेषण, किण्वन, वाष्पोत्सर्जन या उत्सर्जन। अब बताइए यहां पर, अब आप लोगों को दो तरह का रेस्पिरेशन पढ़ाया गया था, दो तरह का श्वसन पढ़ाया गया था, एरोबिक रेस्पिरेशन और एन एरोबिक रेस्पिरेशन, वायु श्वसन और अवायुवीय श्वसन। यानी कि अगर एनर्जी बन रहा है बिना ऑक्सीजन की मदद से, अगर ग्लूकोज को तोड़ा जा रहा है बिना ऑक्सीजन की मदद से, तो उसको एन एरोबिक बोलते हैं, अवायुवीय श्वसन कहते हैं। लेकिन अगर ग्लूकोज को तोड़ा जा रहा है ऑक्सीजन की मदद से, तो उसको एरोबिक रेस्पिरेशन कहते हैं, वायु श्वसन कहते हैं।
तो कौन सा प्रोसेस है जिसमें बिना ऑक्सीजन की मदद से ग्लूकोज को तोड़ रहे हैं और ऊर्जा बन रहा है, एनर्जी बन रहा है? तो भैया फोटोसिंथेसिस में एनर्जी नहीं बनता, फोटोसिंथेसिस में क्या बनता है? भोजन बनता है, तो ये नहीं होगा। फर्मेंटेशन प्रोसेस को देखिए, ट्रांसपिरेशन नहीं होगा, हम लोगों को पता है कि ट्रांसपिरेशन क्या होता है, वाष्पोत्सर्जन क्या होता है। वाष्पोत्सर्जन ट्रांसपिरेशन क्या होता है? जब प्लांट्स के में एक्सेस, प्लांट्स के लीफ में जब एक्सेस वाटर, ज्यादा ज्यादा पानी भर जाता है तो वाटर वेपर के फॉर्म में, भाप के फॉर्म में वो पानी को स्टोमाटा के जरिए, रंध्र के जरिए बाहर निकाला जाता है भाप के शक्ल में, तो उसको वाष्पोत्सर्जन कहते हैं, ट्रांसपिरेशन कहते हैं। ठीक है, तो ये तो नहीं होगा। एक्सक्रीशन एक ऐसा प्रोसेस है, उत्सर्जन एक वैसा प्रक्रिया है जिसमें हमारे शरीर में जितने भी तरह के वेस्ट बन रहे हैं उस प्रोसेस, उस प्रोसेस के माध्यम से हम उस वेस्ट प्रोडक्ट को शरीर से बाहर निकालते हैं, उसको एक्सक्रीशन कहते हैं। लेकिन यहां पर बोला जा रहा है कि बिना ऑक्सीजन की मदद से ग्लूकोज को तोड़ा जा रहा है और एनर्जी बन रहा है, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? देखो रेस्पिरेशन की अगर हम बात करें तो वो एनारोबिक रेस्पिरेशन होगा, बिना ऑक्सीजन की मदद से जो है वो एनर्जी बन रहा है, लेकिन प्रोसेस क्या कहलाता है? और ये प्रोसेस और भी जगह यूज होते हैं, ठीक है, और भी जगह यूज होते हैं। तो इस प्रोसेस को बोला जाएगा, इस प्रोसेस को बोला जाएगा किण्वन, और इंग्लिश में फर्मेंटेशन। और फर्मेंटेशन आप लोग देखो, हिंदी वाले भी बच्चे जो कुछ कुछ टर्म इंग्लिश में समझो, इंग्लिश में याद रखो ताकि वहां पर कंफ्यूजन ना हो। दोनों, दोनों मोड में क्वेश्चंस आएंगे aligarh muslim university में और jamia में, ठीक है। फर्मेंटेशन, तो फर्मेंटेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें क्या होता है, बिना ऑक्सीजन की मदद से ग्लूकोज को तोड़ा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चा party. The process of taking in oxygen and giving out carbon dioxide is known as. Oxygen लेने और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? डाइजेशन कहां से कहा जाएगा भैया? पाचन कहां से कहा जाएगा? भोजन को पचा थोड़ी रहे, भोजन को तोड़ थोड़ी रहे। बोला जा रहा है कि ऑक्सीजन ले रहे हैं शरीर के अंदर, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल रहे हैं, इस प्रक्रिया को क्या कहेंगे? रेस्पिरेशन। एक्सक्रीशन कहां से होगा? सर्कुलेशन कहां से होगा, है ना? परिसंचरण कहां से होगा? उत्सर्जन कहां से होगा? रेस्पिरेशन क्या होता है? रेस्पिरेशन श्वसन। भैया रेस्पिरेशन के लिए भैया ऑक्सीजन जरूरी है। हमको जब ऊर्जा बनाना है शरीर के अंदर, देखो ऊर्जा जो है, एनर्जी जो है हमारे शरीर के अंदर सेल के अंदर बनता है, क्योंकि सेल के अंदर जो है वो ग्लूकोज पहुंच चुका है। अब सेल के अंदर उस ग्लूकोज को तोड़ा जाएगा ऑक्सीजन की मदद से, तभी जो है वो एनर्जी बनेगा और उस एनर्जी का हम इस्तेमाल तरह-तरह के कार्य करने के लिए करेंगे। तो उस सेल तक ऑक्सीजन पहुंचाना होगा। और हम लोग रेस्पिरेशन में यही तो पढ़ रहे थे कि किस तरीके से, है ना, नॉस्ट्रिल से, है ना, ऑक्सीजन जाता है कोशिका के अंदर, सेल के अंदर, और फिर वहां प्रोसेस होता है, उसको तोड़ा जाता है, ठीक है। तो रेस्पिरेशन, ऑक्सीजन हमने लिया, सेल के अंदर भेजा, सेल के अंदर उस ऑक्सीजन की मदद से ग्लूकोज को हमने तोड़ा, और जब तोड़ने के बाद एनर्जी बना और साथ ही साथ कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी बना।
क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड गैस हम लोगों के लिए वेस्ट प्रोडक्ट है, अपशिष्ट उत्पाद है, तो उसका इस्तेमाल हम लोग नहीं करेंगे, उसको शरीर से बाहर निकालना पड़ेगा। तो फिर उस कार्बन डाइऑक्साइड को लंग्स में लाया जाता है, फिर लंग्स के जरिए फिर जो है वो नाक के जरिए जो है उस कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाला जाता है। तो ये प्रोसेस ऑक्सीजन लेना, फिर कार्बन डाइऑक्साइड शरीर के अंदर बनेगा, फिर उस कार्बन डाइऑक्साइड को शरीर से बाहर निकालना, ये प्रोसेस रेस्पिरेशन कहलाता है, श्वसन कहलाता है। ठीक है, समझ में आया? सर ये तो हलवा है, हलवा है तो खा लो, है ना, हलवा है तो खाओ भाई। हम तो चाह रहे हैं कि सारे क्वेश्चन आपके लिए हलवा बन जाए, ताकि एग्जाम के दिन हलवा समझ के सारे क्वेश्चंस को खा जाओ, अच्छे आंसर, अच्छे मार्क्स आ जाएं और सिलेक्शन हो जाए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which of the following is the primary site of photosynthesis in a plant cell? Plant cell, पादप कोशिका में प्रकाश संश्लेषण का प्राथमिक स्थल निम्नलिखित में से कौन सा है? अब बोलेंगे पादप सेल यानी कि प्लांट सेल की बात हो रही है, पादप कोशिका की बात हो रही है, तो उसमें वो कौन सा ऑर्गेनल है, वो कौन सा जगह है जहां पर फोटोसिंथेसिस होता है, वाकई में ही होता है। क्योंकि अगर हम प्लांट सेल की बात करें, प्लांट पादप कोशिका की बात करें, तो उसके अंदर बहुत सारे सेल ऑर्गेनल पाए जाते हैं, कोशिका अंगक पाई जाती हैं। आपका माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, आपका क्लोरोप्लास्ट हो गया, आपका गोल्जी उपकरण हो गया, गोल्जी बॉडी जिसको कहते हैं, आपका इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया, अंतःप्रद्रव्य जालिका जिसको बोलते हैं। दो तरह के होते हैं, आप लोगों ने पढ़ा है अंतःप्रद्रव्य जालिका, एक होता है चिकनी और एक होता है खुरदरी, एक होता है स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एक होता है रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो ये सारे कोशिका के अंदर पाए जाने वाले भिन्न भिन्न प्रकार के कोशिका अंगक है। ये सारे सेल के अंदर पाए जाने वाले different different types of cell organelles हैं। लेकिन पूछा जा रहा है कि वो कौन सा स्पेसिफिक सेल ऑर्गेनल है, वो कौन सा एक खास तरह का कोशिका अंगक है जहां पर फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण होता है, ये बोला जा रहा है। बताओ। तो एक और चीज हम बता देते हैं कि भैया फोटोसिंथेसिस सिर्फ और सिर्फ प्लांट में होता है, एनिमल में नहीं होता है। तो that means वो सेल ऑर्गेनल, that means वो कोशिका अंगक एनिमल सेल में तो नहीं पाया जाएगा, वो सिर्फ और सिर्फ प्लांट सेल में पाया जाएगा। तो वो होता है प्लास्टिड, और प्लास्टिड में भी कौन सा? क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट के अंदर ही फोटोसिंथेसिस होता है, भोजन बनता है, इसीलिए कोशिका का रसोई घर उसको कहते हैं, सेल का किचन कहते हैं। तो kitchen of the cell chloroplast, कोशिका का रसोई घर क्लोरोप्लास्ट। ठीक है, ओके।
एक बच्चा बोलिए mitochondria is power house of the cell, बिल्कुल सही, पावर हाउस, क्योंकि वहाँ एनर्जी बनता है, एनर्जी बनता है। समझ में आया? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ये तो होगा नहीं, ये तो पावर हाउस है, न्यूक्लियस भी नहीं होगा, गोल्जी अपरेटस भी नहीं होगा, क्या क्लोरोप्लास्ट है ना, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होगा, नाभिक को केंद्रक कहते हैं, न्यूक्लियस को केंद्रक कहते हैं, तो केंद्रक भी नहीं होगा, है ना, गोल्जी उपकरण भी नहीं होगा, होगा क्या? क्लोरोप्लास्ट। इसी के अंदर फोटोसिंथेसिस होता है, प्रकाश संश्लेषण होता है। समझ में आया मेरे लाल पीले नीले? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े, चलिए बढ़ते हैं। Out of the following choices select the option that is not a raw material required for photosynthesis. निम्नलिखित विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक कच्चा माल नहीं है। यानी आप लोगों को बताया गया था, यानी आप लोगों को बताया गया था कि अगर फोटोसिंथेसिस करना है तो कुछ चीजों की आवश्यकता होगी, कुछ चीजों की जरूरत होगी, तो वो क्या-क्या होते हैं? तो सबसे पहले होता है कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा होता है वाटर <clears throat> वाटर, और तीसरा होता है क्लोरोफिल। क्या होता है मेरे लाल पीले नीले? क्लोरोफिल। और चौथा होता है सनलाइट। क्या होता है? सनलाइट होता है। अगर, अगर इनमें से कोई भी एब्सेंस होगा तो भैया फोटोसिंथेसिस नहीं होगा, प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा, ठीक है। <coughs> सॉरी बच्चे, <coughs> ओके ठीक है। तो चलिए वही यहां पू-, पूछा गया कि इनमें से कौन सा है जो रॉ मटेरियल है ही नहीं फोटोसिंथेसिस के लिए, प्रकाश संश्लेषण के लिए। तो हमको तो पता है कार्बन डाइऑक्साइड है, तो ये आंसर नहीं होगा।
सर वहाँ पे की है क्या देखिए तो स्माइल वाला
किस चीज का की? स्माइल वाला,
पे सर का कहना था।
ए, हैंकी भी है, की भी है, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड तो है भाई, सनलाइट भी है तो ये भी नहीं होगा, वाटर है ये भी नहीं होगा, ऑक्सीजन, क्या भैया ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जो है मेरे शेर बच्चे, ऑक्सीजन जो है ये चीजें, ये ऑक्सीजन आपका नहीं है, ये ऑक्सीजन जो है वो नहीं है रॉ मटेरियल, ऑक्सीजन तो बनता है ना। अगर रिएक्शन की बात करें तो क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर किसके प्रेजेंस में मेरे लाल पीले नीले हैं? सनलाइट, सनलाइट और क्लोरोफिल क्लोरोफिल के प्रेजेंस में क्या बनाता है, क्या बनाता है, C six H twelve O six और साथ ही साथ ऑक्सीजन गैस को रिलीज करता है। तो ये तो प्रोडक्ट हो गया। रॉ मटेरियल तो आपका ये हुआ, रॉ मटेरियल तो आपका ये हुआ कार्बन डाइऑक्साइड, ये हुआ वाटर, ये हुआ सनलाइट, ये हुआ क्लोरोफिल, ये थोड़ी हुआ, ये तो प्रोडक्ट है, ये तो बना भाई, ये ग्लूकोज है, ये क्या है भैया, ये ग्लूकोज है, ये भोजन है और ये ऑक्सीजन गैस है, इसका इस्तेमाल थोड़ी करता है, इसका इस्तेमाल थोड़ी करता है, है ना, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बच्चा पार्टी, मजा आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The waste product produced during respiration in human is, मनुष्य में श्वसन के दौरान उत्पन्न अपशिष्ट उत्पाद है, यानी कि जब रेस्पिरेशन होता है ह्यूमन बॉडी में, ह्यूमंस में, मानव में, तो जो वेस्ट प्रोडक्ट बनता है वो कौन कौन सा है, वो क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, ग्लूकोज या वाटर। तो आप लोगों को बताया गया था भैया कि हम लोगों में जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो होता है कार्बन डाइऑक्साइड, इसको हमको शरीर से बाहर निकालना होता है, इसको हमको शरीर से बाहर निकालना होता है, ठीक है। गॉट it और नॉट, बताओ, बताइए, बताओ, बताओ, बताओ भाई। बोलोगे सर लुल्लू पाला वाला जो है वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं। <laughs> धीरे धीरे बढ़ेंगे आगे, है ना। अब देखो next question, the process by which excess water and waste product are remove from the body in the form of urine is called. मनुष्य में श्वसन के दौरान उत्पन्न, अच्छा इसका लग रहा है कि हिंदी हुआ ही नहीं, इसका हिंदी हुआ ही नहीं, तो इसका हम हिंदी करके बता देंगे, इसका हम हिंदी करके बता देते हैं, लगता है कंटेंट राइटिंग में गलती हो गई। देखो यहां बोला गया है कि the process by which excess water and waste product are remove from the body in the body in the form of urine is, हमारे शरीर में जो वेस्ट प्रोडक्ट, जो अपशिष्ट उत्पाद बनते हैं, जैसे ज्यादा से ज्यादा जल और भी बहुत सारे वेस्ट प्रोडक्ट, उसको जो है वो यूरिन की शक्ल में, यानी मल, मल नहीं, मूत्र की शक्ल में, है ना, यूरिन की शक्ल में शरीर से बाहर निकाला जाता है, उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं। तो हमने बताया ही, हमारे शरीर में जो भी वेस्ट प्रोडक्ट बनता है, जो भी अपशिष्ट उत्पाद बनता है, उसको शरीर से बाहर निकालने के लिए एक प्रक्रिया, एक क्रिया होती है, एक प्रोसेस होता है, है ना, उसको क्या कहते हैं, डाइजेशन नहीं, उसको क्या कहते हैं, फोटोसिंथेसिस नहीं, उसको क्या कहते हैं, सर्कुलेशन नहीं, उसको कहते हैं एक्सक्रीशन, उत्सर्जन। उत्सर्जन एक ऐसा प्रक्रिया है जिसमें शरीर में अपशिष्ट, शरीर के अपशिष्ट उत्पादों को शरीर से बाहर निकाला जाता है, ठीक है।
ठीक है, ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, which of the following is a voluntary action? क्या बोला गया है? निम्नलिखित में से कौन सा एक स्वैच्छिक कार्य है? देखो दो तरह के कार्य होते हैं, स्वैच्छिक और अनैच्छिक। दो तरह के एक्शन होते हैं, वॉलेंट्री और इनवॉलेंट्री। यानी वैसा एक्शन, वैसा कार्य जो ऑटोमेटिक हो जाए, अपने आप हो जाए, जिसमें हमारा कोई कंट्रोल ना हो, उसको कहते हैं, उसको कहते हैं, उसको क्या कहते हैं? इनवॉलेंट्री। उसको क्या कहते हैं? अनैच्छिक। लेकिन जो हमारे कंट्रोल में हो, हमारे इच्छा अनुसार, हमारे विल के अकॉर्डिंग वो चीज, जैसे कि हाथ को यहां पहुंचाना है फिर वापस लाना है, ये हम अपने अकॉर्डिंग कर रहे हैं, तो ये वॉलेंट्री एक्शंस कहलाते हैं, ये स्वैच्छिक क्रिया कहलाते हैं। लेकिन जैसे हमारे शरीर में बहुत सारी क्रियाएं हो रही है, हमारे शरीर में क्या हो रहा है, ग्लूकोज टूट करके एनर्जी बन रहा है, तो उस पर तो हमारा कंट्रोल नहीं है। ऐसा तो नहीं है कि हम बोल रहे हैं भैया कि हाँ भैया अभी हमको जो है हल्क से लड़ना है, हमको जो है वो the great खली से लड़ना है, तो हमारे अंदर ताकत एनर्जी बहुत ज्यादा हो जाए तो जल्दी जल्दी ग्लूकोज तोड़ो भैया और एनर्जी बनाना शुरू हो जाओ, ताकि हम पावर जो है वो भर लें अपने अंदर और फिर एक मुक्का मारें द खली को, तो the great खली को नानी याद आ जाए। <laughs> है ना? ऐसा तो नहीं होता, एनर्जी मेरे अकॉर्डिंग तो नहीं बनता, हम लोग के अकॉर्डिंग तो नहीं बनता, वो अपने आप बनता है, तो वो अनैच्छिक क्रियाएं हैं, यानी कि इनवॉलेंट्री एक्शन है। तो सवाल पूछा गया है कि इसमें से कौन सा एक्शन है जो स्वैच्छिक, इन निम्नलिखित में से कौन सा एक स्वैच्छिक कार्य जो वॉलेंट्री एक्शन जो हमारे अकॉर्डिंग होता है, जो हमारे अकॉर्डिंग होता है, बताओ। <clears throat> Heart beat, दिल का धड़कना, दिल का धड़कना, दिल का धड़कना, ठीक है। तो दिल का धड़कना तो भैया अगर मेरे अकॉर्डिंग हो जाए तो फिर तो भाई गड़बड़ हो जाएगा, बोलेंगे भैया थोड़ी देर के लिए आराम कर लो, धड़क मत, तो धक धक गो हो जाएगा, धक धक रुकेगा, तुम गो हो जाओगे ऊपर, ठीक है। फिर है ब्रीदिंग, सांस लेना, यह भी आपका जो है वो इनवॉलेंट्री में ही आता है, कुछ देर के लिए इसको वॉलेंट्री बनाया जा सकता है, लेकिन फिर जो है अगर नहीं लोगे तो तुम इनवॉलेंट्री बन जाओगे। फिर डाइजेशन, खाना पचना, जैसे क्या होता है कि क्या बोला हमने कि आज भैया शादी में जाना है, तो हम बोलेंगे अरे भाई साहब शादी में जैसे पहुंचे स्टार्टर से खाना शुरू करें, तुम जो है एक्टिव हो जाना, फटाफट फटाफट डाइजेस्ट करते जाना, ताकि शादी के जितना भी आइटम है उसको हम खा पाएं। ऐसा नहीं कि एक ही आइटम में मेरा पेट भर जाए फिर पचे ही ना, फिर मन भर जाए फिर खाने का मन नहीं, एकदम एक्टिव हो जाना है, फटाफट डाइजेस्ट करते रहना है तुमको, जब तक हम बोलेंगे नहीं तब तक जो है वो होते रहना है, ताकि सारा हर एक आइटम जो है हम भर भर के खाएं। ऐसा तो नहीं होता है ना। तो डाइजेशन भी आपका इनवॉलेंट्री में आता है। ब्लिंकिंग, पलक झपकना, देखो अभी हम दस बार सौ बार झपक लेंगे ऐसे, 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 <laughs> है ना, तो पलक झपकना जो है ये ब्लिंकिंग जो है ये आपका वॉलेंट्री में आ जाता है, ठीक है, ओके।
ठीक है बच्चा, चलिए ओके माई शेर बच्चे और बच्चियों। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है? सेलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट, सही कथन का चयन करें। क्या है भाई? Heterotrophs make their food, heterotroph अपना भोजन बनाते हैं। Heterotrophs utilise solar energy to make food, heterotroph भोजन बनाने के लिए सौर ऊर्जा का उपयोग करते हैं। तीसरा है heterotrophs do not make their food, heterotroph अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते। Heterotrophs are capable of converting carbon dioxide and water into carbohydrate, यानी हेटेरोट्रोप कार्बन डाइऑक्साइड और पानी को कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तित करने में सक्षम है। भैया ये कहां से दे दिए हो, बड़ा अजीब अजीब तरह का ऑप्शन दिया है भाई। सबसे पहला है कि heterotrophs make their food, heterotrophs वैसे ऑर्गेनिज्म होते हैं, वैसे जीव होते हैं जो अपना भोजन खुद बनाते हैं क्या? नहीं भैया, तो ये तो गलत हो गया। दूसरा है heterotrophs utilise solar energy to make food, heterotroph भोजन बनाने के लिए सौर ऊर्जा का उपयोग करते हैं। ये कब से होने लगा भाई? हम लोग क्या हैं? हम लोग हैं हेटेरोट्रोप्स, तो हम लोग क्या करते हैं? सौर ऊर्जा का इस्तेमाल करके भोजन बनाते हैं क्या? पता चले हाँ भैया आज भूख लग रही, भूख लग रही, भोजन चाहिए, भोजन चाहिए, तो क्या करेंगे? जल्दी से छत पे जाएंगे, धूप में जाके चेयर पे बैठ जाएंगे धूप में, हाँ भैया सोलर एनर्जी ले रहे हैं। कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो इनहेल करना शुरू करेंगे बजाय ऑक्सीजन के। अब बोतल रखेंगे बगल में पानी का, पानी गट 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 और पानी पिएंगे, यानी कार्बन डाइऑक्साइड और पानी और सोलर एनर्जी, सोलर एनर्जी अंदर बन गया बिरयानी, आहा बन गए, फोटोसिंथेसिस कर लिया। ऐसा होता है क्या? नहीं होता है ना। तो ये कहां से हो गया? ये भी नहीं होगा। अब लास्ट वाला बोल रहा है कि हेटेरोट्रोप जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड और पानी को कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तित कर देता है। पगला हो का भैया? हाँ, ये नहीं होगा, ये होगा सी, हेटेरोट्रोप्स अपना भोजन स्वयं नहीं बनाता, ये दूसरे ऑर्गेनिज्म पे, ऑटोट्रोप्स पे डिपेंड करते हैं, जो प्रोड्यूसर होते हैं, जो उत्पादक होते हैं, जो प्लांट होते हैं, जो पौधे होते हैं और दूसरे जानवर होते हैं, अन्य chicken mutton, chicken biryani, veg biryani, अंडा बिरयानी, है ना। <clears throat> ओके, समझ आया? समझ में आया क्या? आगे बढ़े बच्चा, चलिए next. Which of the following statement about autotrophs is incorrect? अब बोला गया है कि इसमें से, इसमें से, इसमें से तीन सही एक गलत है, तीन सही ऑप्शन है, एक गलत ऑप्शन है, तो एक गलत ऑप्शन को ढूंढ करके निकालना है। ऑप्शन है they synthesize carbohydrate by using carb, autotrophs के बारे में, किसके बारे में? ऑटोट्रोप्स के बारे में। किसके बारे में भैया? स्वपोषी के बारे में, स्वपोषी।
ठीक है, तो they synthesize carbohydrate by using carbon dioxide, water in presence of sunlight and chlorophyll. तो ये तो ठीक लग रहा है, है ना। वे सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड, पानी और क्लोरोफिल का उपयोग करके कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण करते हैं, इसी को तो प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। तो ये तो सही लग रहा है, हमको गलत ढूंढना है। दूसरा है they store carbohydrate in the form of starch, है ना, वे कार्बोहाइड्रेट को स्टार्च के रूप में संग्रहित करते हैं, बिल्कुल सही। जितने भी हरे पौधे होते हैं, जितने भी ऑटोट्रोप्स होते हैं, सब पोषी होते हैं, वो अपने शरीर के अंदर ग्लूकोज को, कार्बोहाइड्रेट को स्टार्च के फॉर्म में स्टोर करके रखते हैं, ये भी सही है। दूसरा है सी, तीसरा है C, they convert carbon dioxide and water into carbohydrate in the absence of sunlight. भैया कुछ तो गड़बड़ है दया, है ना। और डी में है they form the first trophic level in the food chain, है ना, वे खाद्य श्रृंखला में पहला पोषी स्तर बनाता है। ट्रॉपिक लेवल, फूड चेन, कौन किसको खा रहा है भैया? घास है तो हिरन खा रहा है, हिरन को तो शेर खा रहा है। घास है ऑटोट्रोप्स, घास है स्वपोषी, घास है प्रोड्यूसर, घास है उत्पादक, उसको खा रहा है कंज्यूमर यानी उपभोक्ता यानी हिरन, और हिरन को खा रहा है भाई पहला वाला प्राथमिक उपभोक्ता तो वही हो गया हिरन, द्वितीय उपभोक्ता यानी कि सेकेंडरी कंज्यूमर शेर। तो पहला ट्रॉपिक लेवल जो फर्स्ट स्टेप पे होता है फूड, फूड चेन में, खाद्य श्रृंखला में जो फर्स्ट स्टेप पे जो भी ऑर्गेनिज्म, जो भी जीव होते हैं, जो भी होते हैं, उसको फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल कहा जाता है। तो फूड चेन के फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल को बनाता है ऑटोट्रोप्स। हाँ भैया बनाता है, तो ये तो ये भी सही है। तो सही क्या नहीं है ये वाला, they convert carbon dioxide and water into carbohydrate in the absence of sunlight, यानी कि बिना सूर्य की प्रकाश से कैसे वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड का इस्तेमाल करके कार्बोहाइड्रेट में चेंज कर रहा भैया, तुम अलग ही तरह के पौधे बन गए, ऑटोट्रोप्स बन गए क्या? हाँ, तो ये वाला होगा आपका सही आंसर, है ना, ये वाला सी, ठीक है। <clears throat> ओके सोहेल खान, आप कैटलिस्ट के बैच के बच्चे हैं, बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, next, which of these reaction occurs in photosynthesis. Photosynthesis में भैया रिएक्शन होते हैं, दो तरह का रिएक्शन आप लोगों को पढ़ाया गया था, एक डार्क रिएक्शन, एक, एक लाइट रिएक्शन, है ना। तो इनमें से कौन सी प्रतिक्रियाएं प्रकाश संश्लेषण में होती है? पहला है carbon dioxide is reduced and water is oxidise, दूसरा में water is reduced and carbon dioxide is oxidise, और तीसरा है carbon dioxide and water are oxidise दोनों, और डी में है carbon dioxide and water are reduce. Carbon dioxide कम हो जाता है और पानी ऑक्सीकृत हो जाता है।
दो तरह का रिएक्शन आप लोगों ने पढ़ा है ऑक्सीडेशन रिएक्शन में, है ना, ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन। तो हम फोटोसिंथेसिस में बता देते हैं मेरे शेर बच्चे, दो तरह के रिएक्शन होते हैं, एक लाइट रिएक्शन होता है, एक डार्क रिएक्शन होता है। प्रकाश संश्लेषण में दो प्रतिक्रियाएँ होती है, एक लाइट और एक डार्क, यानी कि जिसमें रोशनी की मदद से वाटर को तोड़ करके ऑक्सीजन बनाया जाता है, और दूसरा डार्क रिएक्शन जिसमें रोशनी की जरूरत नहीं होती, सूर्य की प्रकाश की जरूरत नहीं होती, वो कार्बन डाइऑक्साइड को रिड्यूस कर देता है कार्बोहाइड्रेट में, वाटर को ऑक्सीडाइज कर देता है। ठीक है, अब समझ लो, अब यहां पे समझ लो कौन सा आंसर होगा, बताओ भाई। तो पहला ही ऑप्शन सही है, कार्बन डाइऑक्साइड रिड्यूस और वाटर ऑक्सीडाइज होता है, है ना। A is the right answer, A is the right answer. Okay, चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आगे next, A few drop of iodine solution were added to rice water. The solution turned blue black in color. This indicate rice water has complex protein, simple protein, starch या fat. चावल के पानी में आयोडीन घोल की कुछ बूंदें डाली गई, घोल का रंग नीला काला हो गया। इससे पता चलता है कि चावल के पानी में जटिल प्रोटीन है, सरल प्रोटीन है, स्टार्च है या वसा है। तो आपको बता गया, बताया गया भाई कि आयोडीन अगर डाल दिया जाए फूड मटेरियल में और वो ब्लू ब्लैक हो जाए तो that means उस फूड में, उस फूड आइटम में स्टार्च है। क्या है भैया? स्टार्च है। क्या है भैया? स्टार्च है, स्टार्च है। और स्टार्च क्या होता है भाई? ये कॉम्प्लेक्स शुगर है एक तरीके से। ढेर सारे ग्लूकोज जब आपस में मिलकर के लंबा चैन बना देता है तो उसको स्टार्च कहते हैं। एक और टर्म इसके लिए यूज किया गया पॉलीसेक्राइड। सेक्राइड का मतलब ग्लूकोज, पॉली का मतलब मेनी, ढेर सारे ग्लूकोज आपस में जुड़ करके चेन बना रहा है, स्टार्च होता है। ठीक है सर, क्या बैच ऑफर 10 तक खत्म हो जाएगा क्या? बिल्कुल खत्म हो जाएगा, 10 से पहले पहले सारे बच्चे लो। इतने कम पैसे में अगर तैयारी कर रहे हो तो भाई करो ना, तुम ही लोगों के लिए तो किया है मैंने, और किसके लिए किया है? उन बच्चों के लिए तो नहीं किया है जो डायरेक्ट बोलते हैं कि सर बड़े बदतमीज हो, बोर्ड चल रहा है और बैच पे बैच ठोके जा रहे हो। अरे भैया तुम ही लोग के लिए कर रहे हैं, टाइम नहीं बचेगा। बोर्ड एग्जाम जैसे खत्म होगा वैसे तुम्हारे सर पर amu jamia का एग्जाम आ जाएगा, जब करोगे ही नहीं। अभी कुछ तो पढ़ोगे, कुछ तो ये रिविजन क्लास तो करोगे, इसमें इसको करने में कुछ जाता है नहीं ना। तैयारी नहीं करोगे तो सिलेक्शन कैसा होगा? पगलेट कहे के। Which is the correct sequence, सही क्रम कौन सा है? अब ये कौन सा सही क्रम है? तो भैया ये तो हमको लग रहा है कि पाचन तंत्र का सीक्वेंस दिया गया है, डाइजेस्टिव सिस्टम का सीक्वेंस दिया गया है। देखो mouth, stomach, small intestine, oesophagus, large intestine. देख लो भैया, अच्छे से देखो इसको, अच्छे से देखो बेटा, अच्छे से देखिए, फिर बताइए कि कैसा सीक्वेंस होगा। भोजन सबसे पहले कहां जाएगा और सबसे आखिरी में कहां से निकलेगा? <laughs> देख लो देख लो देख लो देख लो, हम साइड हट जाते हैं, फिर हम लोग बात करेंगे। <clears throat> सर amu का फॉर्म कब आएगा? आएगा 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 और छा जाएगा। बस आपकी तैयारी जो है वो होनी चाहिए। तैयारी नहीं होगी तो आएगा भी तो आपको क्या फर्क पड़ने वाला है, है ना। सर आप लोगों के पास अलग पहचान कैसे बनाए हम, नहीं समझ में आया क्या आप बोलना चाह रहे हैं। Nayaz Hamdani, okay sir AMU 9th entrance exam date अभी फाइनल नहीं है मेरे शेर बच्चे। सब बोल रहे हैं डी, बिल्कुल सही। पहले भाई मुख में जाएगा भोजन, फिर ग्रास नली यानी कि एसोफेगस यानी कि फूड पाइप, फिर स्टमक में जाएगा, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन और फिर लार्ज इंटेस्टाइन, बड़ी आंत, बड़ी आंत यानी कि डी। सीक्वेंस वाला भी क्वेश्चन पूछता है, सीक्वेंस वाला भी क्वेश्चन पूछता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। If salivary amylase is lacking in saliva, which of the event in mouth will be affected? बोलोगे सर कतई अंग्रेज हो रहे हो। नहीं भैया, हिंदी भी बोल रहे हैं। यदि लार में एमाइलेज की कमी हो तो मुंह की कौन सी घटना प्रभावित होगी? यानी माउथ में भी बहुत सारे फंक्शंस होते हैं, वो कौन सा फंक्शन जो है वो अफेक्टेड हो जाएगा भाई? अगर सैलिवरी एमाइलेज में सैलिवा, अगर लार में सैलिवरी एमाइलेज, सैलिवरी एमाइलेज आपका एंजाइम है, एंजाइम है, अगर आपके लार में सैलिवरी एमाइलेज एंजाइम की कमी हो जाए तो आपके माउथ में जो कौन सा फंक्शन होता है जो वो अफेक्टेड हो जाएगा। ऑप्शन ए है protein breaking down into amino acid, starch breaking down into sugar, fats breaking down into fatty acid and glycerol, और डी में है absorption, absorption of vitamins. Protein amino acid में टूट जाता है, क्या इस पे अफेक्शन होगा? बी में स्टार्च टूट जाता है, शर्करा में स्टार्च, पॉलीसेकेराइड, ग्लूकोज का कॉम्प्लेक्स शुगर जो है वो सिंपल शुगर में टूटता है, क्या ये वाला स्टेप जो है वो अफेक्ट करेगा? या वसा टूट जाता है फैटी एसिड या और ग्लिसरॉल में, क्या ये होगा? या विटामिन का अवशोषण, विटामिन का एब्जॉर्प्शन किया जा रहा है, क्या ये वाला पोर्शन जो है वो अफेक्टेड होगा? अब यहां पर दिमाग लगाने की जरूरत ये है, एक सेकेंड देखें क्या है भैया, क्या कहना चाह रहे हैं, कोई कॉल कर रहा है, एक सेकेंड, एक सेकेंड, तब तक आंसर करो आप लोग, तब तब आंसर करिए, ठीक है। हाँ हाँ देखो, तो सबसे पहले अगर हम बात करें प्रोटीन अमीनो एसिड में टूट जाता है, तो भाई प्रोटीन अमीनो एसिड में कहां टूटता है?
सबसे पहले प्रोटीन स्टमक में टूटता है, तो ये तो माउथ की बात हो रही, तो ये तो होगा ही नहीं, प्रोटीन जो होगा ही नहीं। फैट्स कहाँ टूट रहा है? फैसी फैसी एसिड और ग्लाइसरॉल में, स्मॉल इंटेस्टाइन में, तो ये भी तो नहीं होगा, छोटी आंत की तो बात नहीं हो रही है। विटामिन का एब्जॉर्प्शन हो रहा है भैया, ये लार्ज इंटेस्टाइन की बात हो रही है, वाटर विटामिन का अवशोषण हो रहा है, तो ये भी नहीं होगा। बचा ये वाला starch breaking down into sugar, है ना, स्टार्च टूट जाता है शर्करा में, तो माउथ में सबसे पहले जो है वो स्टार्च का ब्रेकडाउन होता है, अबाउट थर्टी परसेंट, तीस परसेंट स्टार्च का ब्रेकडाउन शुगर में हो जाता है, शर्करा में हो जाता है। बाकी का सेवेंटी परसेंट जो है वो आपका स्मॉल इंटेस्टाइन में ही होता है। तो ये वाला जो है, अगर आपके लार में सैलिवरी एमाइलेस एंजाइम की कमी हो जाए तो स्टार्च जो है वो नहीं टूटेगा ग्लूकोज में, है ना, यही होगा। ठीक है, चलिए ये होगा B. The inner lining of the stomach is protected by one of the following from hydrochloric acid. Choose the correct one. पेट की आंतरिक परत निम्नलिखित में से किसी एक द्वारा हाइड्रोक्लोरिक एसिड से सुरक्षित रहती है। सही चुनिए भैया, म्यूकस, सैलिवरी एमाइलेस, पेप्सिन या बाइल। अब हम लोगों को पता है कि जो स्टमक है, जो आपका पेट है, उसमें एक अंदरूनी वॉल जो है वो डैमेज हो जाएगा। उस डैमेज से किससे डैमेज हो जाएगा? हाइड्रोक्लोरिक एसिड, क्योंकि हमको पता है कि हमारे स्टमक से एक जूस निकलता है, एक जूस प्रोड्यूस करता है जिसको गैस्ट्रिक जूस कहते हैं। उस गैस्ट्रिक जूस में क्या-क्या होता है भैया? म्यूकस होता है, आपका पेप्सिन होता है और आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड क्योंकि एसिड है, उस एसिड से आपके स्टमक का, आपके पेट का आंतरिक परत जो है वो इनर लाइनिंग जो है, इनर वॉल का जो लाइनिंग है वो डैमेज ना हो, उसके लिए इनमें से कौन सा है जो बचाता है भैया हाइड्रोक्लोरिक एसिड से? ऑप्शन है आपका म्यूकस, सलेवरी एमाइलेस, पेप्सिन या बाइल। इसको म्यूकस से लिख दो भैया, बलगम सुनने में थोड़ा सा गंदा लग रहा है। लार, एमाइलेस, पेप्सिन या पित्त, बताओ। देखो पित्त तो भैया लीवर, लीवर सिक्रीट करता है, सैलिवरी एमाइलेस तो वो माउथ में ही सिक्रीशन होता है, ये पेप्सिन होता है भाई स्टमक में, स्टमक में। अब म्यूकस भी होता है आपका स्टमक में, पेट में, पेट में। तो पेप्सिन तो नहीं होगा क्योंकि पेप्सिन काम करता है प्रोटीन को तोड़ने का, तो ये नहीं होगा। बचा आपका म्यूकस, तो mucus is the right answer, mucus is the right answer, mucus बिल्कुल सही है। म्यूकस जो है एक चिपचिपा लसलसा पदार्थ होता है जो आपके स्टमक के इनर लाइनिंग को, अंदर वाले परत को हाइड्रोक्लोरिक एसिड से प्रोटेक्ट करता है डैमेज होने से। ठीक है, <clears throat> ओके।
ठीक है, ओके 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 ओके, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। Next, which part of the alimentary canal receive bile from the liver? आहार नाल का कौन सा भाग यकृत से पित्त प्राप्त करता है? Stomach, small intestine, large intestine या फिर एसोफेगस? पेट, छोटी आंत, बड़ी आंत या ग्रास नली? बताइए। अब आपको पता होना चाहिए कि लीवर हमारे शरीर का सबसे बड़ा ग्लैंड माना जाता है, ग्रंथि माना जाता है, लार्जेस्ट ग्लैंड, सबसे बड़ी ग्रंथि हमारे शरीर की लीवर, जो बाइल, जो पित्त जो है, पित्त का प्रोडक्शन करता है। तो ये जो पित्त बना रहा है, ये जो बाइल जूस का सिक्रीशन कर रहा है, वो बाइल जूस कहां जाएगा? क्या वो बाइल जूस स्टमक में जाएगा? बिल्कुल नहीं। क्या वो बाइल जूस लार्ज इंटेस्टाइन में जाएगा? बिल्कुल नहीं। एसोफेगस में जाएगा? बिल्कुल नहीं। कहां जाएगा? स्मॉल इंटेस्टाइन में। तो वो अपना सिक्रीशन, वो अपना स्राव जो बाइल कर रहा है, जो पित्त कर रहा है, वो कहां जाएगा? छोटी आंत में जाएगा। कहां जाएगा? छोटी आंत में। तो B is the right answer. उसी तरीके से पैंक्रियाज अपना सिक्रीशन, अपना स्राव, ये भी छोटी आंत में ही डालता है। आ रही बात समझ में ये चीज? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Choose the function of pancreatic juice from the following. निम्नलिखित में से अग्ना, अग्नाशय रस का कार्य चुने। अब पैंक्रियाटिक जूस की बात हो रही है, अग्नाशय रस की बात हो रही है, पैंक्रियाज जो सिक्रीट कर रहा है उसकी बात हो रही है। पैंक्रियाज क्या सिक्रीट करता है? ट्रिप्सिन, लाइपेज और पैंक्रियाटिक जूस, ये तीन तरह का स्राव करती है। तो उस पैंक्रियाटिक जूस का क्या कार्य है, क्या फंक्शन है, वो हमको सही करना है, सेलेक्ट करना है। देखते हैं भैया, trypsin digest protein and lipase digest carbohydrate, ये तो गलत हो गया, ये तो गलत हो गया। Trypsin digest emulsified fat and lipase digest protein, ये भी गलत हो गया। Trypsin and lipase digest fats, ये भी गलत हो गया। Trypsin digest protein and lipase digest emulsified fat, ये बिल्कुल सही हो गया। तो ट्रिप्सिन प्रोटीन को तोड़ता है और लाइपेज जो है वो इमल्सिफाइड फैट को तोड़ता है। ट्रिप्सिन प्रोटीन को पचाता है और लाइपेज इमल्सिफाइड वसा को पचाता है। तो D is the right answer. पाचन तंत्र में पढ़ाया है कि नहीं पढ़ाया है मैंने, बताओ। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, लगे रहो, लगे रहो। आगे बढ़ते हैं मेरे शेर बच्चे। The correct sequence of anaerobic respiration, अवायवीय श्वसन का सही क्रम। अवायवीय श्वसन यानी कि वैसा श्वसन जिसमें एनर्जी तो बन रहा है लेकिन ग्लूकोज टूट रहा है बिना ऑक्सीजन की मदद से, अवायवीय श्वसन कहते हैं, एनएरोबिक रेस्पिरेशन कहते हैं। तो क्या सही क्रम है भैया, सही सीक्वेंस क्या है? ग्लूकोज पहले टूट रहा है पायरुवेट में और पायरुवेट टूट रहा है लैक्टिक एसिड में, ग्लूकोज टूट रहा है पायरुवेट में, पायरुवेट टूट रहा है एथेनॉल प्लस कार्बन डाइऑक्साइड में, ग्लूकोज टूट रहा है पायरुवेट में, पायरुवेट टूट रहा है एडीपी में, एडीपी टूट रहा है लैक्टिक एसिड में, ग्लूकोज टूट रहा है पायरुवेट में, पायरुवेट टूट रहा है कार्बन डाइऑक्साइड में, फिर एथेनॉल प्लस एनर्जी। अवायु, अवायवीय श्वसन एन एरोबिक रेस्पिरेशन का सही क्रम बताओ। बताओ भैया, बताओ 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 अच्छे, बताओ इसका सही आंसर बताओ, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर होगा डी, ग्लूकोज टूटेगा पायरुवेट में, फिर पायरुवेट टूट जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड, फिर एथेनॉल, और साथ में ऊर्जा भी बनता है। कितना बनता है? टू एटीपी, दो ही एटीपी एनर्जी बनता है इसमें। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी। एक लौंडे का मैसेज आ रहा है कि भैया पंद्रह गलत है, क्या है पंद्रह में देखें जरा, क्या है पंद्रह में भाई? ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसा कैसे हो सकता है भैया? पंद्रह का D, mouth, oesophagus, stomach, small intestine, large intestine. ठीक तो है भैया, भंग के नशे में हो क्या? <laughs> हैं बताओ असद रजा साहब, हैं मुंह धो लो, नींद आ रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The pancreatic juice does not contain the following enzyme. हमने बताया था कि पैंक्रियाटिक जूस में कौन-कौन से एंजाइम पाए जाते हैं, अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया। अग्नाशय रस में निम्नलिखित एंजाइम नहीं होते। ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन होता है सर, एमाइलेज भी होता है सर, पैंक्रियाटिक एमाइलेज, लाइपेज भी होता है सर, टायलिन नहीं होता, टायलिन नहीं होता। ठीक है, ओके ओके। क्या हुआ, क्या हुआ तेरा वादा? हाँ असद रजा साहब क्या हुआ भाई, क्यों? सही है ना सब कुछ, मामला सेट है, सेट है ना? चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे आगे आगे। The pancreas pour their secretion into, अभी थोड़ी देर पहले हमने बोला कि लीवर, यकृत, जो अपना स्राव करता है पित्त रस, बाइल जूस, वो कहां डालता है? छोटी आंत, बड़ी आंत, स्टमक, छोटी आंत, बड़ी आंत, स्टमक। अरे ये तो ये हो गया। तो उसी तरीके से पैंक्रियाज अपना स्राव यानी पैंक्रियाटिक जूस, जिसमें ट्रिप्सिन, जिसमें लाइपेज, जिसमें पैंक्रियाटिक एमाइलेज, ये कहां पोर करेगा, ये कहां डालेगा? छोटी आंत, बड़ी आंत, स्टमक। बताओ किसमें? छोटी आंत, बड़ी आंत, स्टमक या ग्रहणी, ड्यूडेनम। बताओ इसका सही आंसर, बताओ इसका सही आंसर।
हाँ, टाइलिन सैलिवा में होता है। Good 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 good. कौन बोला है भाई? अफीफा, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। बोला जा रहा है स्मॉल इंटेस्टाइन, बिल्कुल सही है, स्मॉल इंटेस्टाइन बिल्कुल सही, लेकिन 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 यहां पे एक और टर्म दिया गया है ड्यूडेनम, जिसको ग्रहणी कहते हैं। छोटी आंत के तीन हिस्से, duodenum, jejunum, ileum. Duodenum, ileum और जेजूनम, ड्यूडेनम, जेजूनम, इलियम। तो ड्यूडेनम जो सी शेप का होता है, जो स्टमक से, अगर हम स्टमक का डायग्राम कुछ इस तरीके से बनाएं, कुछ इस तरीके से बनाए, और यहां से ये जो सी शेप जो है, ये वाला पोर्शन जो है, ये वाला पोर्शन जो है, इसी को ड्यूडेनम कहते हैं। ये स्मॉल इंटेस्टाइन का पहला पार्ट है, तो इसी से कनेक्टेड होता है, इसी से कनेक्टेड होता है बाइल डक्ट, और इसी से कनेक्टेड होता है पेंक्रियाज, यहाँ पे पेंक्रियाज इस डक्ट के जरिए, पेंक्रियाटिक डक्ट, और कहाँ डाल रहा है? ड्यूडेनम में। तो इसका सही आंसर है ड्यूडेनम, सही आंसर है ड्यूडेनम, ठीक है, ओके। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया मेरे शेर बच्चे, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The kidneys in human beings are part of, मनुष्य में गुर्दे किसका हिस्सा है भैया? न्यूट्रिशन का, पोषण का, रेस्पिरेशन का, श्वसन का, एक्सक्रीशन, उत्सर्जन, सर्कुलेशन, परिसंचरण। गुर्दा, किडनी किसका हिस्सा है? बीन शेप का होता है, एब्डोमिनल रीजन के पीछे होता है, यहां पे, यहां पे, यहां पे। अच्छा, अगर किडनी किसी का निकाल लिया आईफोन लेने के चक्कर में, तो यहां नहीं पकड़ेगा, यहां पकड़ेगा, है ना, दर्द यहां होगा। अगर यहां पे टांका लगाता है ना, आजकल टिकटॉकर बोलता है कि ये लो आईफोन, तो इतने पैसे कहां से ले, ला, लेकर आ गए भाई? और उसकी गर्लफ्रेंड पूरा सरप्राइज है, पूरा खुश है, आ आईफोन मिल रहा है 15 प्रो मैक्स, क्या क्या होता है, 3 कैमरा, 4 कैमरा, 5 कैमरा, जो भी है, 3 कैमरा, खुश के एकदम आ ऐसे कर रही है। अब वो लड़का जो है वो ऐसे दर्द से, अ, ऐसे एक्सप्रेशन दे रहा है कि हम्म, ऐसे ऐसे करके, ए, पागल, किडनी निकाला तुम्हारे पेट से कुछ खाना नहीं निकाला जब पेट फाड़ दिया भाई, ऐसे करो ना। एब्डोमिनल, एब्डोमिनल रीजन के पीछे होता है भैया, और स्पाइनल कॉर्ड के दोनों तरफ होता है, यहाँ पे, यहाँ ऐसे पकड़ो, ऐसे क्या पकड़ रहे हो? एक तो गलत कंटेंट बना रहे हो, ऊपर से व्यूज पे व्यूज लेकर के जा रहे हो, है ना, ये चीज़ें। सर आपकी आवाज़ अच्छी है, Kamran Khan, thank you so much. तो इसका सही आंसर न्यूट्रिशन नहीं होगा, रेस्पिरेशन नहीं होगा, सर्कुलेशन नहीं होगा, एक्सक्रीशन होगा, यानी कि उत्सर्जन। क्या होगा? उत्सर्जन। किडनी की मदद से, किडनी के अंदर होता है नेफ्रॉन, मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन पाए जाते हैं जो ब्लड को फिल्टर करके यूरिन बनाता है, मूत्र बनाता है, ठीक है। ओके मलांगा, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या हो गया भाई, नेट इशू हो गया क्या? नेट इशू हो गया क्या?
सब सही है ना बच्चा पार्टी, सब सही, सब बढ़िया। शिवम सर का उधर क्लास चल रहा है कि नहीं, कल चल रहा है, देख लेते हैं एक बार। हम्म, चल तो रहा है। इतना छोटा क्वेश्चन क्यों दिख रहा है भाई? ठीक है ठीक है, चलो बढ़िया। क्या है इसका सही आंसर, क्या होगा भाई? The opening and closing of stomatal pores depend upon, रंध्र के छिद्रों का खुलना और बंद होना किस पर निर्भर करता है? Oxygen, guard cell, concentration of carbon dioxide in stomata या टेम्परेचर। ऑक्सीजन, गार्ड कोशिकाएँ, स्टोमाटा में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता या तापमान। बताओ बताओ मेरे शेर बच्चे। सर पीडीएफ मिलेगा ना? बिल्कुल पीडीएफ मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा आपको। ऐप में जो वीडियो का ऑप्शन आएगा वहीं पर पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है, वहीं पे मिल जाएगा। हम्म, सर साउंड नहीं आ रहा है। कैसे साउंड नहीं आ रहा है भाई? इतना जोर जोर से तो बोल रहे हैं, या तापमान बताओ, मुझे तो आ रहा है sound. Concentration of water depends upon guard cell, ये भी सही आंसर होगा। और गार्ड सेल की वजह से ही, गार्ड सेल ही ओपन और क्लोज होता है ना, तो ये भी सही होगा, ठीक है। तो गार्ड कोशिकाएं भी सही आंसर है। In the human digestion system, the enzyme pepsin and trypsin are secreted by, मानव पाचन तंत्र, तंत्र में पेप्सिन और ट्रिप्सिन एंजाइम किसके द्वारा स्रावित होते हैं? किसकी बात हो रही है? पेप्सिन और ट्रिप्सिन की बात हो रही है। तो अब देखो, pancreas and liver, pancreas and gall bladder, stomach and pancreas या स्टमक एंड सैलिवरी ग्लैंड, अग्नाशय और यकृत, अग्नाशय और पित्ताशय, पेट और अग्नाशय या पेट और लार ग्रंथि। देखो पेप्सिन और ट्रिप्सिन दो अलग-अलग एंजाइम है, लेकिन काम दोनों का एक ही है, प्रोटीन को तोड़ना। लेकिन ये दोनों अलग-अलग ग्रंथि, अलग-अलग ग्लैंड से स्रावित होते हैं, सिक्रीट होता है। अगर हम ट्रिप्सिन की बात करें, सबसे पहले क्या, पेप्सिन, तो पेप्सिन सबसे पहले जो पेप्सिन जो होता है वो स्टमक रिलीज करता है, और ट्रिप्सिन जो है वो पैंक्रियाज, यानी कि पेट और अग्नाशय, stomach and pancreas, C is the right answer, ठीक है। भूलना नहीं सर, पीडीएफ अपलोड करवा दीजिएगा, बिल्कुल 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 अपलोड करवा देंगे मेरे लाल। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of the statement is correct regarding bile? Bile पित्त, पित्त की बात हो रही है, पित्त जो यकृत से, जो लीवर से सिक्रीट हो रहा है, स्राव हो रहा है, तो कौन सा स्टेटमेंट सही है? यानी तीन गलत है, एक सही है।
Secreted by duct and stored in liver, बोला गया कि डक्ट, डक्ट का मतलब होता है वाहिनी, डक्ट का मतलब पाइप जिसके माध्यम से सिक्रीट हो रहा है। तो बोला गया कि सिक्रीटेड बाय डक्ट, डक्ट से सिक्रीट हो रहा है, वाहिनी द्वारा स्रावित और यकृत में संग्रहित, लीवर में जाके स्टोर्ड हो रहा है। अरे सिक्रीटेड बाय लीवर यानी यकृत से सिक्रीट हो रहा है, and stored in bile duct, और बाइल डक्ट में जो है वो क्या हो रहा है, स्टोर हो रहा है। बाइल डक्ट का मतलब पाइप जिसमें बाइल होकर के गुजरता है, उसमें स्टोर हो रहा है। Secreted by liver and stored in gall bladder, और secreted by gall bladder and stored in liver. यकृत द्वारा स्रावित और पित्त नली में संग्रहित, यकृत द्वारा स्रावित और पित्ताशय में संग्रहित, पित्ताशय द्वारा स्रावित और यकृत में संग्रहित। तो आपको हम बता देते हैं कि पित्ताशय, देखो यकृत लीवर से निकलता है, लीवर ही बाइल जूस को बनाता है, जाकर के थोड़ी देर के लिए स्टोर वो गॉल ब्लैडर में होता है। तो secreted by liver and stored in gall bladder, है ना। तो C is the right answer, यकृत द्वारा स्रावित और पित्ताशय में संग्रहित। गॉल ब्लैडर में इसलिए जाकर के थोड़ी देर के लिए स्टोर किया है तो उसको गाढ़ा बनाया जाता है, फिर उसको वही बाइल डक्ट के माध्यम से फिर छोटी आंत में जाकर के ड्यूडेनम में जाकर के डाल देता है। ठीक है सर, हमको क्या आपका मोबाइल नंबर मिल सकता है? नहीं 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 नहीं, मोबाइल नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर है नंबर, वहीं से जाके कांटेक्ट कीजिए। कुछ भी इशू है सारी चीज वहां पे बताया जाएगा। ओके, क्या नाम है? M S Sharif. Which of the following component of food is digested by salivary amylase? भोजन को निम्नलिखित में से कौन सा घटक सैलिवरी एमाइलेस द्वारा पचता है? यानी कि सैलिवरी एमाइलेस कौन से कंपोनेंट को तोड़ता है, पचाता है? प्रोटीन को, फैट को, मिनरल्स को या कार्बोहाइड्रेट को? प्रोटीन को तोड़ता है पेप्सिन। कौन तोड़ता है? पेप्सिन। वसा को तोड़ता है लाइपेज, लाइपेज। मिनरल्स की तो बात ही नहीं हो रही। कार्बोहाइड्रेट को तोड़ता है, कौन तोड़ता है भाई? सैलिवरी एमाइलेस एंजाइम। ठीक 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 है, ठीक है। तो D is the right answer. ज्यादा टाइम नहीं लेंगे, सब बहुत ही आसान क्वेश्चन है। Where are protein first digested, ये सवाल अच्छा है। बोला गया कि सबसे पहले प्रोटीन कहां टूटता है भाई? प्रोटीन सबसे पहले कहां पचता है? छोटी आंत? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। फिर बोल रहा है स्टमक, फिर बोल रहा है लार्ज इंटेस्टाइन, फिर बोल रहा है माउथ। माउथ में भी बिल्कुल नहीं, माउथ में कहां से? अब बात आ गया पेट का और लार्ज इंटेस्टाइन का, बड़ी आंत का, तो लार्ज इंटेस्टाइन बिल्कुल नहीं, ठीक है, बच गया स्टमक। और स्टमक में कौन सा enzyme? Pepsin, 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 pepsin तोड़ देता है प्रोटीन को, पेप्सिन तोड़ देता है प्रोटीन को पेप्टोन्स में। किसमें भैया? पेप्टोन्स में। ठीक है, ओके।
हाँ चलिए ठीक है, बढ़िया। सर आपका पढ़ाने का तरीका थोड़ा कैजुअल है। अच्छा बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं next question, which is the first enzyme that mix with food? वो पहला, वो पहला एंजाइम का नाम बताओ जो सबसे पहले भोजन में मिक्स हो जाता है। सेलेवरी एमाइलेस, ट्रिप्सिन, इरिप्सिन या फिर गैस्ट्रिक जूस, बताइए। तो मैंने पहले भोजन कहां डाला? माउथ में। और माउथ में एक ग्रंथि है, एक ग्लैंड है, सेलेवरी ग्लैंड, लार ग्रंथि। अब वो एक एंजाइम सिक्रीट करता है, सेलेवरी एमाइलेस। सबसे पहले भोजन माउथ में ही मिक्स होगा उस एंजाइम से, तो कौन सा एंजाइम होगा? सेलेवरी एमाइलेस, सेलेवरी एमाइलेस, ठीक है, ओके। मेरे माँ <laughs> बोल रहा है कि कुछ भी हो जाए सदाब सर मेरा बच्चा बोलना छोड़ेंगे नहीं। क्यों छोड़े भाई, क्यों? The cellular energy reserves in autotrophs are, autotrophs में सेलुलर ऊर्जा भंडार किसमें स्टोर होता है भाई? ग्लाइकोजन के फॉर्म में, स्टार्च के फॉर्म में, प्रोटीन के फॉर्म में, फैटी एसिड के फॉर्म में, बताइए। तो ऑटोट्रोप्स में जो अपना भोजन खुद बनाता है फोटोसिंथेसिस करके, प्रकाश संश्लेषण करके, तो वो जो एनर्जी है वो किस फॉर्म में उसके अंदर स्टोर हो जाता है? ग्लाइकोजन के फॉर्म में तो हम लोगों में होता है, प्रोटीन के फॉर्म में, फैटी एसिड के फॉर्म में, स्टार्च के फॉर्म में। किसके फॉर्म में? स्टार्च के फॉर्म में, ठीक है, <clears throat> ओके चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं सर, आगे बढ़ते हैं। The autotrophs require, है ना, सब पोषी को किस चीज की आवश्यकता होती है भैया जो अपना भोजन खुद बना दे? क्या, क्या उसको कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर की जरूरत होगी? बिल्कुल होगी। क्या वो क्लोरोफिल का यूज करेगा? बिल्कुल करेगा। क्या सूर्य की प्रकाश की भी जरूरत है? बिल्कुल। तो क्या सही आंसर होगा? सब, सभी, ये सभी, ये सभी, ये सभी। इनमें से अगर एक भी गया तो भोजन नहीं बनेगा भाई, रोजा रखना पड़ जाएगा प्लांट को, ठीक है। सर 2025 के amu एंट्रेंस के लिए batch कब चालू करोगे भैया? बहुत टाइम है अभी, है ना, जब चालू होगा तो पता चल जाएगा मेरे शेर। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The breakdown of pyruvate into carbon dioxide, energy and water take place in. Pyruvate टूटता है, कार्बन डाइऑक्साइड, एनर्जी और वाटर बनता है, तो कहां टूटता है? माइटोकॉन्ड्रिया में, साइटोप्लाज्म में, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में या राइबोसोम है? बताओ। तो ये तो रेस्पिरेशन की बात हो रही है, तो श्वसन की बात हो रही है, तो थोड़ी सी, थोड़ी सी बता देते हैं भाई। देखो ये आपका कोशिका है, है ना। और इसमें ग्लूकोज पहले से ही मौजूद है, बाहर से आ गया ऑक्सीजन। क्या आ गया भाई अंदर? ऑक्सीजन। अब इस ग्लूकोज, सॉरी, अब इस ग्लू, अब इसमें एक सेल ऑर्गेनेल भी बना देते हैं यहाँ पे, ये है माइटोकॉन्ड्रिया। क्या भैया? माइटोकॉन्ड्रिया। तो सबसे पहले बिना ऑक्सीजन की मदद से टूटेगा ग्लूकोज, किसमें टूटेगा? पायरुविक एसिड में, यानी पायरुवेट में। फिर इस पायरुविक एसिड को ले जाया जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया में, और फिर यहाँ ऑक्सीजन की मदद से तोड़ देंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा, एनर्जी बनेगा और वाटर बनेगा। कहाँ हुआ भाई, कहाँ टूट रहा है पायरुवेट, कहाँ टूट रहा है पायरुविक एसिड? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। कहाँ टूट रहा है? माइटोकॉन्ड्रिया। जब माइटो, किसकी मदद से? ऑक्सीजन की मदद से, यानी कि ये रेस्पिरेशन कौन सा? एरोबिक रेस्पिरेशन है, वायुवीय श्वसन है, ठीक है, अवायुवीय नहीं है, एनारोबिक नहीं है। माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर कहाँ टूटा मेरे लाल? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, ठीक है। साइटोप्लाज्म के अंदर ग्लूकोज पायरुवेट में टूटा बिना ऑक्सीजन की मदद से, यानी कि एनारोबिक रेस्पिरेशन कहाँ होता है? साइटोप्लाज्म में। अवायुवीय श्वसन कहाँ होता है? कोशिका द्रव्य में। वायुवीय श्वसन कहाँ होगा? माइटोकॉन्ड्रिया में। एरोबिक रेस्पिरेशन कहाँ होगा? माइटोकॉन्ड्रिया में। एरोबिक रेस्पिरेशन में कितना एनर्जी बनेगा? 38 एटीपी। वायुवीय श्वसन में कितना एनर्जी बनेगा? 38 एटीपी। अवायुवीय श्वसन में कितना ऊर्जा बनेगा भैया? 2 एटीपी। एनारोबिक रेस्पिरेशन में कितना ऊर्जा बनेगा? 2 एटीपी। तो वो दोनों लेकर के चल रहे हैं क्योंकि दोनों क्लास के बच्चे हैं, ठीक है। सर भोजन का पूर्ण पाचन छोटी आंत में होता है ना, तो लास्ट वाला छोटी आंत होगा ना। अरे भाई साहब क्या बात कर रहे हो, ये एक ही सवाल पे तुम अटक रहे हो। 15 नंबर सवाल कहाँ है भाई, देखें जरा कहाँ है भाई, देख ही लेते हैं, फिर से देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। यदि, अच्छा 16 है ये, 15, सही क्रम चुने। सबसे पहले माउथ में भोजन जाएगा, फिर फूड पाइप में भोजन जाएगा, फिर पेट में जाएगा, फिर छोटी आंत में जाएगा, फिर बड़ी आंत में जाएगा। और डी पे ही हमने टिक किया है, तो ये तो सही है ना, ये तो सही है। कॉन्सेप्ट हिला हुआ है मेरे लाल आपका। अगर नहीं समझ में आ रहा है भाई लेक्चर देखो, जाओ जो हमने पढ़ाया वहाँ जाकर के देखो, पहले पूरा लेक्चर देखिए तब समझ में आएगा। चलिए next question, write the correct sequence of air passage involve in inhalation. अंततः स्व, अंतः श्वसन में शामिल वायु मार्ग का सही क्रम लिखें। अब रेस्पिरेशन की बात हो रही है कि सबसे पहले वायु कहाँ इंटर होगा, हवा कहाँ इंटर होगा, फिर कहाँ जाएगा, फिर कहाँ जाएगा, फिर कहाँ जाएगा, ठीक है। तो लैरिंग्स, नॉस्ट्रिल, फेरिंग्स, लंग्स, या नॉस्ट्रिल, फेरिंग्स, लैरिंग्स, ट्रैकिया या alveoli, nasal passage, larynx, trachea, pharynx, alveoli या नन। स्वर यंत्र में, नासिका में, ग्रसनी में या फेफड़े में, नासिका, ग्रसनी, स्वर यंत्र, श्वास नली, एल्वियोली, नासिका मार्ग, स्वर यंत्र, श्वास नली, ग्रसनी, एल्वियोली या कोई नहीं। बताओ इसका आंसर। क्वेश्चन को देखिए तभी आप लोग सही से आंसर कीजिए, ऐसे हड़बड़ा के गलती मत करो। सर आप बहुत क्यूट हो, अरे बहुत बढ़िया। बताओ इसका सही आंसर। सर क्या सिर्फ ये सब क्वेश्चन करने से होगा? तब और कौन सा क्वेश्चन तुमको कराएं? हम ट्वेल्थ का क्वेश्चन कराएं, इलेवेंथ का क्वेश्चन कराएं? भैया आपके सिलेबस में है जो, तो इसी से क्वेश्चन आएगा ना, इसी से क्वेश्चन आएगा। और जितना क्वेश्चन हम ऐप पे करा रहे हैं और कराए हैं, जितना डीपीपी में हमने दिया है, जितना ये करा रहे हैं, जितना टेस्ट में देंगे, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। ये लिख लियो कहीं से भी, ठीक है। बस रिवीजन करते रहिए, क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहिए। बताओ भाई। सर ये अलीगढ़ जंक्शन बैच क्या है और इसमें क्या क्या है? भाई अलीगढ़ जंक्शन बैच में कल वाला वीडियो आपने नहीं देखा, इसमें पूरा ऑल कंप्लीट सिलेबस का वीडियो लेक्चर आपको मिलेगा हर चैप्टर का, और हर चैप्टर का लाइव प्रैक्टिस सेशन होगा। आज से शुरू हो गया है, पहला चैप्टर सुबह में math का हो गया था, कल केमिस्ट्री का होगा, शेड्यूल अपलोड है। हर दिन हर चैप्टर का लाइव क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन होगा और रिकॉर्डेड सारे लेक्चर्स वहां पर अपलोड है, नोट्स अपलोड है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए डीपीपी अपलोड है, कुछ टेस्ट अपलोड है, और अभी आगे मॉक टेस्ट भी होगा amu के पैटर्न पे, jamia के पैटर्न पे। तो ये सारा एक कंप्लीट बैच है, रिविजन बैच है, इसको ज्वाइन करो क्योंकि बहुत कम टाइम बचा है आप लोगों के पास। सर लेक्चर बैच में मिलेंगे? बिल्कुल मिलेंगे, बिल्कुल मिलेंगे भाई। सर आज स्टार्ट क्या हो जाएगा भाई, रेगुलर कंसिस्टेंसी के साथ आज से लेकर के एग्जाम से पांच दिन पहले तक आराम से आप तैयारी कर सकते हो। आपने टेंथ पढ़ा है, है ना। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा ये इसका सही आंसर करो, तो इसका सही आंसर क्या होगा? सबसे पहले नॉस्ट्रिल, ये जो दो छेद है, नासिका जिसको कहते हैं, है ना, अम, हाँ, और उसके बाद फेरिंग्स, फेरिंग्स ग्रसनी में जाएगा, फिर लैरिंग्स, फिर ट्रैकिया ये वाला, और फिर एल्वियोलाई, ये लंग्स में जो balloon like structure, sac like structure millions की तादाद में पाए जाते हैं, उसको एल्वियोलाई कहते हैं। वहीं पर गैस का एक्सचेंज होता है। तो B is the right answer. इसका सही आंसर क्या होगा? बी। सही आंसर क्या होगा? बी होगा। नहीं, नोट्स मत बनाओ अभी, अभी नोट्स बनाओगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। अभी ज्यादा से ज्यादा जो है वो लेक्चर्स देखिए, हाँ जो समझ में नहीं आए उसका नोट्स बना लेना है, जो समझ में आ गया उसका नोट्स नहीं बनाना है, ठीक है। सर सारे रिकॉर्डेड वीडियो ऐप पे नहीं मिल रहा है, ऐप पे जाकर के परचेस करो ना। अगर इंग्लिश वाला हो तो भाई आ, आ, अलीगढ़ जंक्शन 2.0 जाकर के परचेस कीजिए, 1599 का है। और अगर हिंदी माध्यम से है तो भाई 1199 समथिंग कुछ करके है। आ, अंतिम 2.0 बैच हिंदी वाला है, उसको जाकर के परचेस करो। वहाँ ऑल क्लासेस में चैप्टर वाइज फोल्डर बने हुए सब वहाँ पर अपलोड है, ठीक है।
हाँ, कॉमन पैसेज है फूड और एयर दोनों के लिए, फेरिंग्स जिसको ग्रसनी भी कहते हैं। Next, during respiration exchange of gas take place in, श्वसन के दौरान गैसों का आदान प्रदान कहाँ होता है भाई? ट्रैकिया एंड लैरिंग्स, श्वास नली और स्वर यंत्र, एल्वियोलाई ऑफ लंग्स, फेफड़ों की वायु कोशिका यानी एल्वियोलाई जिसको बोलते हैं, एल्वियोलाई एंड थ्रोट, वायु कोशिका और गला, या थ्रोट एंड लैरिंग्स, गला और स्वर यंत्र। बताइए इसका आंसर। सर अभी Batch का टाइम टेबल बता दीजिए। Batch के अंदर आप इंटर करोगे सारा शेड्यूल वहां पे अपलोड है कि किस दिन कौन सा प्रैक्टिस सेशन कितने बजे होगा, ठीक है। 3500 क्वेश्चन कब मिलेगा, ये सब कैलकुलेट करके ही 3500 क्वेश्चंस है। जितने ऐप में डीपीपी के फॉर्म में सारे मिला करके ही 3500 क्वेश्चंस हैं। गधू बच्चे। <laughs> एमडी शरीफ सर आप तो मेरा नाम नहीं लेते हैं, तो ले तो लिया। बताओ इसका आंसर। तो इसका सही आंसर है भाई एल्वियोलाई में, भाई एल्वियोलाई में, लंग्स में जो एल्वियोलाई होते हैं, फेफड़ों की जो वायु कोशिका होती है, इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है, बलून लाइक स्ट्रक्चर। इसी से ऑक्सीजन जो है वो ब्लड में जाता है और ब्लड से जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो एल्वियोलाई में आता है। तो गैसों का आदान प्रदान, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज जो है ये एल्वियोलाई में होता है, वायु कोशिका में होता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What prevent back flow of blood during contraction. अब हार्ट की बात कर रहे हैं, हृदय की बात कर रहे हैं। तो हृदय में ब्लड का बैक फ्लो या हमारे शरीर में ब्लड का बैक फ्लो है ना, संकुचन, जब दबाव होता है, कॉन्ट्रैक्शन होता है, तो रक्त का वापस प्रवाह होने से कौन रोकता है? वाल्व इन हार्ट, हृदय में valve, thick muscular wall of ventricle, निलय की मोटी मांसपेशियों की दीवारें, या थिन वॉल ऑफ आर्टरिया, आर्टरिया की पतली दीवारें, या फिर ऑल, सभी। तो हम लोगों को पता है कि हमारे हार्ट में जो होते हैं वो वाल्व होते हैं। क्या होते हैं? हृदय में जो होते हैं वाल्व होते हैं, जो ब्लड को बैकफ्लो होने से बचाता है। ठीक है, चार तरह का वाल्व जो है, दो तरह का वाल्व जो है आपने पढ़ा होगा, तीन तरह का वाल्व आपने पढ़ा है। एक आपका होता है सेमीलूनर वाल्व, एक होता है आपका ट्राइकस्पिड वाल्व और एक होता है बाइकस्पिड वाल्व। ठीक है, तो राइट साइड में ट्राइकस्पिड वाल्व और लेफ्ट साइड में बाइकस्पिड वाल्व, जिसको माइट्रल वाल्व भी कहते हैं, और आर्टरिया, और फिर आपका हृदय का जो चैम्बर होता है, जो कोष्ठ होता है, उसके बीच में जो वाल्व होता है उसको सेमी लूनर वाल्व कहते हैं। ठीक है, चलिए next, the correct path of urine is. अब देखो यूरिन कहां से कहां जाएगा ये देख लो भाई, इसका मूत्र का सही मार्ग क्या है। तो kidney, ureter, urethra, urinary bladder. Kidney में बनेगा वो तो पता है आपको, उसके बाद कहाँ कहाँ जाएगा यूरेटर, फिर यूरेटर के बाद कहाँ जाएगा आपको पता है यूरिनरी ब्लडर, फिर यूरिनरी ब्लडर के बाद यूरेथ्रा के माध्यम से वो निकल जाएगा। तो सबसे पहले किडनी, है ना, उसके बाद यूरेटर, उसके बाद यूरिनरी ब्लडर, उसके बाद यूरेथ्रा। यानी सबसे पहले किडनी, फिर मूत्रवाहिनी, फिर मूत्राशय, फिर मूत्रमार्ग। तो इसका सही आंसर सी है। इसका सही आंसर क्या है? सी है। C is the right answer. Ahmad Ehtesham, Imad Ehtesham sir आप मेरा नाम नहीं ले रहे हो। सर विश्वास 2.0 हिंदी मीडियम में लेक्चर है। हाँ, अरे वो उसी विश्वास वाला ही अंतिम 2.0 बैच बन गया है मेरे शेर। सर ये पढ़ने से पास तो हो जाएँगे। अरे यार काहे हम इतना मेहनत कर रहे हैं भाई, रात दिन एक कर रहे हैं भाई, ऐसे बात कर रहे हो, बताओ दिल पे चोट लग गया। देखो, during deficiency of oxygen in tissue of human, pyruvic acid is converted into lactic acid in. मनुष्य के ऊतकों में ऑक्सीजन की कमी के दौरान पायरुविक एसिड लैक्टिक एसिड में परिवर्तित हो जाता है, तो वो कहाँ होता है? साइटोप्लाज्म में, क्लोरोप्लास्ट में, माइटोकॉन्ड्रिया में, गोल्जी बॉडी में। कोशिका द्रव्य में, क्लोरोप्लास्ट में, माइटोकॉन्ड्रिया में या गोल्जी बॉडी में? बताओ भाई, बताइए। एनारोबिक रेस्पिरेशन की बात हो रही है तो एनारोबिक रेस्पिरेशन माइटोकॉन्ड्रिया में तो नहीं होगा, गोल्जी बॉडी में तो नहीं होगा, क्लोरोप्लास्ट में तो होगा नहीं, तो होगा कहाँ भाई? साइटोप्लाज्म में। कहाँ होगा? साइटोप्लाज्म में, यानी कोशिका द्रव्य में। ठीक है। जब मनुष्य में एनर्जी की रिक्वायरमेंट ज्यादा हो जाती है, जब वो एक्सरसाइज कर रहे होते हैं तो जल्दी जल्दी जब दौड़ता है तो उसको ज्यादा एनर्जी की जरूरत होती है, तो ऑक्सीजन शरीर के अंदर नहीं जाता है, तो बिना ऑक्सीजन की मदद से ही वो ग्लूकोज को तोड़ना शुरू कर देता है, जिसमें क्या होता है भैया, लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन हो जाता है, जिसकी वजह से मसल्स में क्रैम्प आ जाते हैं, दर्द होना शुरू हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जाइलम हेल्प इन, जाइलम किस चीज में मदद करता है? Transportation of water, translocation of food, both A and B, transportation of water and minerals. पानी का परिवहन, भोजन का स्थानांतरण, ए और बी दोनों, या पानी और खनिजों का परिवहन। तो प्लांट में भी ट्रांसपोर्टेशन होता है, परिसंचरण होता है, परिवहन होता है, जिसमें जाइलम और फ्लोएम दो उत्तक हैं जो ये काम करते हैं, दोनों मिलकर के भोजन, खनिज और जल का परिवहन करते हैं पूरे पौधों के शरीर में। तो जाइलम क्या करता है? तो देखो फ्लोएम की अगर हम बात करें तो वो भोजन का परिवहन कराता है। जाइलम क्या करता है? तो जाइलम जो है वो वाटर और मिनरल्स दोनों का परिवहन कराता है, पानी और खनिजों दोनों का परिवहन करता है पूरे पादप शरीर में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which organelle is called power house of the cell? तो जहाँ ऊर्जा बनता है, जहाँ पावर बनता है, उसी को पावर हाउस कहते हैं। किस कोशिकांग को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है? तो भैया राइबोसोम तो प्रोटीन बनाता है, गोल्जी बॉडी नहीं होगा, माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया जो है power house of the cell होता है, ऊर्जा यहीं बनता है।
Next, which respiration is much efficient, कौन सी श्वसन अधिक कुशल है? तो जिसमें ज्यादा एनर्जी बनता है वही श्वसन ज्यादा कुशल है। श्वसन दो तरह के होते हैं, एक अवायुवीय श्वसन, एक वायुवीय श्वसन, एक एरोबिक रेस्पिरेशन और एक एनएरोबिक रेस्पिरेशन। एरोबिक रेस्पिरेशन में 38 एटीपी एनर्जी बनता है और एनारोबिक रेस्पिरेशन में 2 एटीपी एनर्जी बनता है। तो कौन हुआ एफिशिएंट, एरोबिक एनारोबिक? एरोबिक, जिसमें ज्यादा एनर्जी बनता है। वायुवीय श्वसन में 38 एटीपी ऊर्जा बनता है, अवायुवीय श्वसन में 2 एटीपी एनर्जी बनता है, ऊर्जा बनता है। तो कौन कुशल हुआ, अवायुवीय या वायुवीय? वायुवीय। तो क्या हो गया भाई, एरोबिक रेस्पिरेशन, एरोबिक, जिसमें ऑक्सीजन की मदद से ग्लूकोज को तोड़ा जाता है। ठीक है। हो। सर class 9 का कब आएगा पीवाईक्यू? बिल्कुल आएगा Junaid Raza. Right full form of ATP, ATP का पूरा नाम एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, यानी कि सी, सी। ठीक है, ये भी पूछ देता है कभी कभी। The filtration unit of the kidney is called, गुर्दे का, अ, निस्पंदन इकाइयों को डैश कहा जाता है, यूरेथ्रा, यूरेटर, न्यूरॉन, नेफ्रॉन, मूत्रमार्ग, मूत्रवाहिनी, न्यूरॉन या नेफ्रॉन। तो फिल्ट्रेशन यूनिट जहां ब्लड फिल्टर होता है और यूरिन बनता है और मिलियंस की तादाद में किडनी में, गुर्दा में नेफ्रॉन पाए जाते हैं। क्या पाया जाता है? नेफ्रॉन। इसी को फिल्ट्रेशन यूनिट कहा जाता है, निस्पंदन इकाई गुर्दा का कहा जाता है। ठीक है सर जी, आप स्मार्ट ही, स्मार्टी बॉय हो। अरे oxygen release during photosynthesis come from, प्रकाश संश्लेषण के दौरान निकलने वाले ऑक्सीजन कहां से आती है? वाटर से, क्लोरोफिल से, कार्बन डाइऑक्साइड से या ग्लूकोज से? तो भैया वाटर से। कहां से? वाटर से। कहां से? वाटर से। कहां से? वाटर से। Which out of them is raw material for photosynthesis? इनमें से प्रकाश संश्लेषण के लिए कच्चा माल कौन सा है? कार्बन डाइऑक्साइड, पानी, ऑक्सीजन। भैया ये दोनों, कार्बन डाइऑक्साइड और पानी, ऑक्सीजन थोड़ी ना है, ऑक्सीजन नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? डी। इसका सही आंसर क्या होगा? डी। और यहां पर मेरे शेर बच्चे ये प्रैक्टिस सेशन होता है फिनिश्ड। मजा आया? मजा आया तो सारे बच्चे कमेंट में जाकर के कमेंट करेंगे कि ये सेशन कितना मजेदार था। अब बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो भाई हम लोग इतने अच्छे क्वालिटी ऑफ एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं कम पैसे में, तो उन लोगों को पच नहीं रहा है, तरह तरह के कमेंट करते हैं। तो उन लोगों को भी बता दो भाई, आप ही हमारा, हमारी आर्मी तो आप लोग हो ना, आप जैसे प्यारे प्यारे बच्चे हो जो हमें सपोर्ट कर रहे हैं और हम लोग इतने अच्छे से आप लोगों को पढ़ा पा रहे हैं। आप हमको मोटिवेट करते हो तभी हम आप अच्छे तरीके से आप लोगों को पढ़ा पाते हैं। आ रही बात समझ में? तो हमारे पास तो बच्चे हर जगह से हैं और ऐसे ऐसे जगह से हैं जो लोग मतलब कम पैसे में तैयारी करना चाहते हैं। आ रही बात समझ में? तो आप लोगों की दुआ से हम लोग जो है आप लोगों तक एजुकेशन पहुंचा रहे हैं और बच्चे सेलेक्ट हो रहे हैं। हमने बताया ना, तीन साल में हजार प्लस सिलेक्शन हम लोगों ने दिया अल्लाह के करम से, आप लोगों की दुआ से, आप लोगों की मेहनत से। हमने कुछ नहीं किया, सब आप लोगों ने किया और इस बार भी आप लोग ही करोगे। अच्छा, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हमने टॉप रैंक्स दिए हैं। भाई टॉप रैंक्स हमने ही दिए हैं और हमने, हमने भी दिए हैं। हमने टॉप रैंक दिया, इतना दिया। अरे भाई हमने सिलेक्शन दिया, तीन साल में हजार बच्चों को amu jamia पहुंचाया है। जो रैंक वन है वो भी वही है, जो रैंक मान लो सौ, दो सौ, तीन सौ है वो भी वही है। रैंक वन लाना का मकसद क्या है? चलो ठीक है, कॉन्फिडेंस बढ़ गया, लेकिन सिलेक्शन सबका हो रहा है। सिलेक्शन होना चाहिए। एक गरीब बच्चा का सिलेक्शन हो जाए, या जो अलीगढ़ पहुंच नहीं पाए, मतलब अलीगढ़ के कोचिंग नहीं पहुंच पाए, और घर बैठ करके सिलेक्शन हो जाए, रैंक नहीं आया तो क्या कोई दिक्कत नहीं ना। सिलेक्शन होना चाहिए, क्योंकि भैया ऐसे जगह वो जा रहा है जहां पर कम पैसों में अच्छे से अच्छे पढ़ाई हो रही है, सेंट्रल university में, amu में और jamia में। amu में ज्यादातर कम पैसे में अच्छे, मतलब गरीब से गरीब बच्चे पढ़ ले रहे हैं, जो इंजीनियरिंग कम पैसे में हो जा रहा है, तो उनको रैंक वन नहीं चाहिए, उनको इंजीनियरिंग करना है, उनको डॉक्टर बनना है, कम से कम पैसे में पढ़ना है, तो वो चीज करा रहे हैं। हम एक सिलेक्शन नहीं दिलाते, हम दो बच्चों का सिलेक्शन नहीं कराते, हम तीन बच्चों का सिलेक्शन नहीं कराते, हम ज्यादा से ज्यादा बच्चों का सिलेक्शन कराते हैं। ठीक है, तो इलेवेंथ का क्रैश कोर्स आ चुका है भाई, है ना। जिसको, जिस बच्चे को भी ज्वाइन करना है भाई, तो इंग्लिश वाला अगर करना है तो अलीगढ़ जंक्शन 2.0, हिंदी वा-, वाला करना है तो अंतिम 2.0, 1299, और ये जो है वो 1599। और टेस्ट सीरीज इसी में है, अलग से टेस्ट सीरीज नहीं आएगा, इसी बैच में है, ठीक है। और जो आर्ट्स एंड कॉमर्स का करना चाह रहा है तो सफलता 2.0 बैच, बहुत सारे बच्चे बोले सर आर्ट्स का कॉमर्स का लाइए, सफलता बैच ज्वाइन कीजिए। इंग्लिश में लिखा हुआ होगा सफलता तो वो इंग्लिश माध्यम वालों के लिए, हिंदी में सफलता 2.0 लिखा हुआ है तो वो हिंदी माध्यम वाले बच्चों के लिए जो हिंदी माध्यम से तैयारी कर रहे हैं। तो ये बैच आपको मिलेगा कहाँ? ये बैच आपको मिल जाएगा, ये बैच आपको मिल जाएगा Education Adda प्लस ऐप पे। डाउनलोड कीजिए, रजिस्टर कीजिए, लॉगिन कीजिए, पेड कोर्स में जाइए। पेड कोर्स में जाने के बाद क्रैश कोर्स इलेवेंथ में जाइए, वहां पर अंतिम लेना है अंतिम लीजिए, अलीगढ़ जंक्शन लेना है अलीगढ़ जंक्शन लीजिए, सफलता लेना है सफलता लीजिए। अगर सिक्स नाइन्थ का करना है तो भैया क्रैश कोर्स सिक्स नाइन्थ वाले में जाइए, आप अल्टीमेट कोर्स नाइन्थ के लिए लीजिए, चैंपियन बैच सिक्स के लिए लीजिए, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया मेरे शेर बच्चे, आज के सेशन में बस इतना ही। अच्छा अच्छा प्यारा प्यारा कमेंट कीजिए, और भाई हम कभी कहते नहीं लेकिन चैनल को अब जरा सब्सक्राइब भी कीजिए, ठीक है। चैनल को जो बच्चे नहीं किए वो सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, शेयर करें, मज़े करें, पढ़ाई करें, सिलेक्शन लेना है। Thank you so much.